हेलो दोस्तों, LetscrackIT की मैगजीन एनालिसिस सीरीज़ में आप लोगों का स्वागत है। और down to earth पत्रिका आप देखोगे एक से लेकर के 15 जुलाई 2022 की आप लोगों के सामने लिखा हुआ है बियॉन्ड the एबिस, मतलब मतलब बेसिकली इन्होंने बताया है ग्रेट डाइंग 2.0 के बारे में। इसके बारे में बेसिकली इस मैगजीन के अंदर 15 पेजेस दिए गए हैं। देखेंगे 15 के 15 पेजेस में से क्या-क्या काम का है। ओके, मुझे तो 15 के 15 पेजेस पढ़ने पड़े, लेकिन उसमें से जो काम की चीज़ें थीं वो मैं यहाँ पर निकाल करके लाया हूँ। तो सारी चीज़ें काम की नहीं थी, जो काम की हैं सिर्फ वही यहाँ पर पढ़ते हैं। तो यही तो पढ़ाने का मतलब मकसद होता है ना कि भाई क्या पढ़ना क्या नहीं पढ़ना, वही हम बता रहे हैं, वरना पढ़ तो आप भी सकते हैं। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। और हिंदी भाषा में थोड़ा सा बोलता हूँ यहाँ पर, चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। तो चलिए आगे चलते हैं और पीडीएफ की बात कर लेते हैं। देखो इसकी जो मार्केट वैल्यू है वो सिक्सटी रुपीज़ है। आपके आसपास की किसी भी दुकान पर ये पत्रिका उपलब्ध नहीं होती है। ओके, तो जनरली ये अवेलेबल नहीं होती है, तो आपको ओरिजिनल जो सब्सक्रिप्शन है वो यहाँ पर लेना पड़ेगा, जैसा कि ये सब चीज़ें यहाँ पर हैं। इसकी पीडीएफ की बात करें तो तीन तरीके की पीडीएफ हैं, that is called clean PDF, annotated PPT PDF और ओरिजिनल पीडीएफ, जो कि गवर्नमेंट के द्वारा नहीं, जो आपका सीएसई है, okay, centre for science and environment, उसके द्वारा रिलीज़ की जाती है। तो ऊपर की जो पीपीटी पीडीएफ है तो आपको इस टेलीग्राम चैनल पर फ्री ऑफ कोर्स मिल जाएंगी, इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। दूसरी पीडीएफ यहाँ पर जो है वो ओरिजिनल पीडीएफ है, जो कि बिल्कुल क्लीन पीडीएफ होती है, जिसमें आप अपने, अपने मन से हाईलाइटर वगैरह यूज़ कर सकते हैं। ओके, और ये ई पीडीएफ होती है। ओके, ये ई पीडीएफ होती है। और तो ये जो ई पीडीएफ है ये हम आपको उपलब्ध कराते हैं और पिछले 2-3 बार से उपलब्ध करा रहे हैं। दस रुपये की मैगजीन, देखो मार्केट में सिक्सटी रुपीज़ की है, वैसे भी सब्सक्रिप्शन लोगे सिक्सटी रुपीज़ की पड़ेगी। ओके, तो इसके बाद आप यहाँ पर देखो तो 84% का डिस्काउंट आप लोगों के लिए होगी और 60 पेजेस ऑफ नॉलेज मिल रहे हैं कुल दस रुपये में। ओके, दस रुपये भी कीमत रखने का कोई मकसद नहीं है, लेकिन फिर भी ठीक है। ओके, तो ये सब चीज़ें निकल करके आती हैं। अगर आपको ये परचेज़ करनी है तो इस टेलीग्राम पर जा करके आप हमें मैसेज लिख सकते हैं, मैं आपको U P I Q R code वगैरह सेंड करूंगा, जिसके ज़रिए आप जो है वो मैगजीन को एक्सेस कर सकते हैं। ओके, जस्ट आपको पे करने हैं टेन रुपीज़, तो ये पेड वर्जन यहाँ पर होगा। बाकी अगर आप एनालिसिस देखते हैं तो कुछ अलग नहीं है, एनालिसिस से भी उतना ही जानकारी मिलेगी जितना कि मैगजीन पढ़ करके आपको मिलेगी। तो ये आप हमें इस पर मैसेज करेंगे तो आपको ये उपलब्ध हो जाएगी। इसके अलावा अगर आप मैसेज नहीं कर पा रहे हैं तो आपको जस्ट अपने टेलीग्राम सेव्ड मैसेज में जाकर के बी I A S यहाँ पर जो है वो टाइप करना है। बिल्कुल एज it is type कीजिएगा, एट the rate लगा करके B E I A S बड़ा लिखा हुआ है और फिर वन लिखा हुआ है, और इसको सेंड करेंगे, ये अपने आप लिंक जो है वो क्रिएट हो जाएगा। और उस पर जाकर के आप चैट बॉक्स पर क्लिक कीजिए और डायरेक्ट लिख दीजिए कि हमें down to earth पत्रिका चाहिए। देखिए याद रखिए, down to earth पत्रिका जो है वो अब हिंदी भाषा में भी उपलब्ध हो गई है। हिंदी भाषा की जो पत्रिका है वो पूरे साल में एक बार, वो महीने में एक बार आती है, लेकिन जो इंग्लिश वाली पत्रिका है वो महीने में दो बार आती है। तो इंग्लिश वाली पत्रिका के अंदर जो दो बार में आर्टिकल कवर किए जाते हैं, यानी कि टोटल 120 पेजेस हो जाते हैं एक महीने में इधर इंग्लिश वाली पत्रिका में, वो 60 पेजेस में, में कवर कर दिया जाता है हिंदी वाली पत्रिका के अंदर। तो वो भी उपलब्ध है जुलाई से। ओके, तो उसको भी आप जो है वो मंगा सकते हैं। ओके, और सेम प्रोसेस है, इसी तरीके से आप जो है वो उसको एक्सेस कर सकते हैं।
और अगर आपको नहीं पता कि कैसे एक्सेस करना है तो जस्ट इस क्यू आर कोड को स्कैन कीजिए, आपके सामने चैट बॉक्स आ जाएगा, वहाँ पर आप लिख दीजिएगा कि आपको कौन सी पत्रिका चाहिए, आपको साइंस रिपोर्टर चाहिए, आपको विज्ञान प्रगति चाहिए, आपको down to earth Hindi version चाहिए या down to earth English version चाहिए, ये भी आप बता सकते हैं। इसके अलावा जो योजना और कुरुक्षेत्र पत्रिकाएँ हैं वो आपको free of cost Telegram channel पर उपलब्ध होती हैं, उसका कोई भी रेंट यहाँ पर नहीं होता, उसका कोई भी रुपया नहीं लिया जाता। ओके, तो ये चीज़ें यहाँ पर निकल के आएंगी। और ये सब जो पत्रिकाएं हैं ये भी हैवी डिस्काउंट पर जो है वो आपको उपलब्ध हैं। डिस्काउंट वगैरह क्या, ये सब कुछ मैं बिजनेस वाली सिलसिले में बात नहीं करना चाहता, जस्ट टेन रुपीज़ इसलिए ताकि आपका ध्यान जो है वो बेसिकली, अ, एनालिसिस की तरफ रहे, जो कि अब इसके बाद यहाँ पर शुरू होने वाला है, ना कि पीडीएफ वगैरह की तरफ। ओके, तो ये चीज़ें थोड़ी सी यहाँ पर ध्यान में रखनी है। चलो आर्टिकल्स की तरफ चलते हैं। और जो पहला आर्टिकल आपको यहाँ पर मिलेगा, जो down to earth के एडिटर हैं उनके द्वारा लिखा गया आर्टिकल है, और आर्टिकल के अंदर से आ, आपको कुछ चीज़ें जानने के लिए ज़रूर से मिलेंगी। आर्टिकल के अंदर दो पॉइंट्स को डिस्कस किया गया है। पहला, जो रिसेंट आप सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन करने की बात कर रहे हैं वो किस हद तक ठीक है। ओके, एक जुलाई से इंडिया के अंदर हर तरीके की सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन कर दिया गया है, अब सिंगल यूज़ प्लास्टिक आपको यहाँ पर नहीं मिलेगी। ओके, तो ये सारी चीज़ें निकल करके आई। तो करंट बैन लगा है सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर, ये बहुत ज़्यादा लिमिटेड नज़र आया, मतलब रेगुलेशन इतने टाइट नज़र नहीं आए जितने कि एक एनवायरमेंटलिस्ट के पर्सपेक्टिव से देखें तो होने चाहिए थे। ओके, तो ये एक बेसिकली क्रिटिकल स्टेप है जिससे कि इस मीनेस को कंट्रोल किया जा सकता था, लेकिन फिर भी जो है वो कुछ गैप्स जो है वो नज़र आते हैं और यही जानना हमारे लिए ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं है कि गवर्नमेंट जो कर रही है आप उसको सही ठहराओ, ठीक है, आपका काम है कि उसको गलत ठहराने की कोशिश करो ताकि उसमें और सुधार की गुंजाइश की जा सके। तो जो, अ, बेसिकली ज़्यादा सपोर्टिव जो है वो, अ, आपको नहीं दिखाना है। ओके, थोड़ा सा आपको क्रिटिकल भी यहाँ पर रहना है। We do not need to be warned about the problem, we live it every day. Okay, plastic menace है, आपको देखने के लिए मिलेगा, नॉन डिग्रेडेबल वेस्ट होता है, तो एनवायरमेंटल स्ट्रेस है, डिग्रेडेशन की प्रॉब्लम है, लगातार इससे बनी हुई है। The way ahead is to ensure that ubiquitous plastic items in our daily life जो हम यहाँ पर यूज़ करते हैं उनकी रिसाइकलिंग हो। देखो यहाँ पर हमने बैन तो कर दिया, लेकिन बैन के बावजूद भी आप देखो जैसे पॉलीथीन बैन की जाती है तो सब्जी वगैरह सब आज भी पॉलीथीन में मिलती है, तो ये चीज़ें लगातार पूरी तरीके से बैन नहीं होने वाली हैं, ठीक है, कुछ ना कुछ गैप यहाँ पर रह जाएंगे। तो उन गैप्स के बाद भी प्लास्टिक तो जनरेट होगी, तो उसमें आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि रिसाइकलिंग और डिस्पोजल ऑफ सेफ्टी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है जो भी प्लास्टिक वेस्ट यहाँ पर जनरेट होगा। इसके लिए हमें, अ, थ्री प्रो, अ, प्रो, अ, थ्री प्रोंग्ड स्ट्रेटजी की ज़रूरत पड़ेगी, मतलब तीन स्टेप्स की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहला स्टेप ये होगा कि जितना भी प्लास्टिक प्रोड्यूस हो रहा है और यूज हो रहा है उस सारे के सारे को कलेक्ट किया जाए, ऑल the plastic, ठीक है, जितना भी प्लास्टिक जनरेट हो रहा है उसको कलेक्ट किया जाए डिस्पोजल के लिए। दूसरा ये है कि जो वेस्ट प्लास्टिक मटेरियल है उसको रिसाइकल किया जाए कलेक्ट होने के बाद, और इंसिनरेटेड वगैरह का यूज़ किया जाए, और लैंड फिल्स वगैरह में उसको रोक पहुंचने से पहले ही रोका जाए, वाटर बॉडीज़ में प्लास्टिक जो है वो बिल्कुल भी ना पहुंचे। तीसरा, अ, ये मकसद है कि the reuse and disposal has to be in manner that the environmental friendly. ठीक है, आपने कलेक्ट कर लिया, आप रिसाइकिल प्लांट्स वगैरह में ले गए, ट्रीटमेंट प्लांट्स वगैरह में ले गए, तो वहाँ पर जो प्रोसेस होनी चाहिए वो एनवायरमेंटल फ्रेंडली होनी चाहिए। ऐसा ना है कि जो प्लास्टिक से जितना पॉल्यूशन होता है उससे ज़्यादा पॉल्यूशन उसको डिस्पोजल करने में या रिसाइकल करने में हो जा रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसीलिए ये तीनों चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है रिसाइकलिंग और डिस्पोजल ऑफ सेफ्टी के लिए। बैन ऑन कैरी बैग कोई नई चीज़ नहीं है, हाँ, कैरी बैग भी सिंगल यूज़ प्लास्टिक में आ जाते हैं, ओके। और, अ, यहाँ पर आप देखो तो ये कोई नई चीज़ नहीं है। इससे पहले अगर हम देखें तो 25 स्टेट और यूनियन टेरिटरीज ने इसको पहले से ही बैन किया हुआ है। अगर हम सी पी सी बी की रिपोर्ट्स देखें, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की, तो लगभग 25 स्टेट यूटीज़ ने इसको पहले से ही बैन किया हुआ है। लेकिन फिर भी जो है ये बहुत ही डिफिकल्ट है इसको रेगुलेट करना, क्योंकि प्लास्टिक की थिकनेस के बेस पर आपको इसको रेगुलेट करना था। वैसे भी यही किया है, ओके। और यहाँ पर अगर आप देखें तो but we note that the enforcement is inadequate. तो 25 स्टेट ने पहले ही बैन किया हुआ है, फिर भी आपको ये बैन करने की ज़रूरत पड़ी। इसका मतलब ये है कि वो चीज़ लागू हो रही थी, इसका मतलब ये है कि जो लॉज यहाँ पर बनाए गए थे वो इनएडिक्वेट नज़र आ रहे थे। This is why implementation of the new ban will make and break India's fight against the plastic waste. Current list of banned item जो है वो कॉम्प्रिहेंसिव नहीं है। सिंगल यूज़ प्लास्टिक जो है उसके आइटम्स को तो यहाँ पर रखा गया है, बट वो पूरी तरीके से एक लिस्ट जो है वो नहीं आती। इसमें हमने सिंगल यूज़ प्लास्टिक के बहुत सारे आइटम्स को तो रख दिया है, बट ऐसे आइटम्स को नहीं रखा है जो कि मल्टी लेयर्ड पैकेजिंग में आते हैं। आप दो रुपये वाला जो शैम्पू का पैकेट आता है उसको उठा करके देखिए, उसकी पिन्नी बहुत ज़्यादा मोटी यहाँ पर होती है। वो मोटी पिन्नी का मतलब ये होता है कि उसमें मल्टी लेयर पैकेजिंग देखने के लिए मिलती है, एक के ऊपर एक पिन्नी चढ़ा करके एक मोटी जो पिन्नी है उसको यहाँ पर तैयार किया जाता है। इसको भी बैन करने की जरूरत थी, that's called multi layered packaging. ये जो है वो खत्म होनी थी। जितनी भी all fast moving consumer goods हैं, लाइक गुट, गुटखा के पाउचेज हो सकते हैं, शैम्पू वगैरह हो सकते हैं, चिप्स के पैकेट्स होते हैं, वो सब में जो पिन्नी यूज़ होती है, पॉलीथीन यूज़ होती है, that is called multi layer packaging, उसको भी बैन करना चाहिए था। Then the list should have include, okay, should have, तो ये चीज़ें यहाँ पर नज़र आती हैं। तो ये थोड़ी सी चीज़ें यहाँ पर ध्यान रखो कि क्या-क्या जो क्रिटिकल गैप्स हैं वो इसके अंदर में यहाँ पर रह गए हैं। और, अ, आगे चलें तो आपको मिलेगा यहाँ पर कि the government says that all packaging material has been included as part of the extended producer responsibility notification. तो यहाँ पर जो है वो बेसिकली UPSC प्रीलिम्स में पूछ चुका है कि जो ईपीआर होता है ये बेसिकली क्या है, या फिर किस चीज़ को डिनोट करता है, या फिर किस एक्ट के अंदर में आते हैं, इस तरीके की चीज़ें निकल करके आई हैं। जितने भी पैकेजिंग मटेरियल्स हैं वो सब ईपीआर नोटिफिकेशन के अंदर में रखे गए हैं। ईपीआर का मतलब होता है एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रेस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब जो उन चीज़ों को प्रोड्यूस करेगा उसका ही मकसद है, उसकी ही रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो उसको कलेक्ट भी करे वापस, ठीक है। तो प्रोड्यूसर की जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो उसको वापस कलेक्ट करे और उसकी रिसाइकलिंग यहाँ पर करे। डेफिनेशन जाननी है तो under this the companies that manufacture और consume this material are required to take it back and send it to the reprocessing. तो जिसने उसको बनाया है, जिसने उसको मैन्युफैक्चर किया है, उसका ही मकसद बनता है कि वो उसको वापस खरीदे और रीप्रोसेसिंग के लिए सेंड करे। Even company wise annual target जो हैं वो फिक्स किए जाते हैं कि कितना हमें रिकलेक्ट करना है, कितना हमें रिकलेक्ट नहीं करना है। लेकिन ये सब चीज़ें जो है वो पेपर पर ही नज़र आ रही हैं, किसी भी तरीके से जो है वो जो ईपीआर है उससे बड़ी प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो पा रही हैं। फॉर इंस्टेंस अगर हम देखें तो यहाँ पर कोई इन्फॉर्मेशन उपलब्ध नहीं है कि कितनी क्वांटिटी ऑफ प्लास्टिक मटेरियल या वेस्ट है जो कंपनी जनरेट यहाँ पर करती हैं, या ये जब जो सारी चीज़ें हैं वो सेल्फ डिक्लेरेशन के बेस पर नहीं है। सेल्फ डिक्लेरेशन का मतलब इस तरीके से समझो कि हेलमेट अपनी सेफ्टी के लिए नहीं पहन रहे हैं, हेलमेट पहन रहे हैं कि चालान ना कटे। तो यही चीज़ें जो है वो निकल करके आती हैं कि सेल्फ डिक्लेरेशन के लिए काम नहीं हो रहा है। आ, मतलब कि हम खुद से अपने मन से इस चीज़ को करें कि हमें प्लास्टिक वेस्ट को कम करना है तो हम उसको ईपीआर के अंदर में वापस लेंगे, ये करेंगे, नहीं, गवर्नमेंट पेनल्टी ना लगा दे, इस वजह से काम यहाँ पर हो रहा है। इसका मतलब ये है कि the target has been set for each company, वो मीनिंगलेस निकल करके आता है। इसके अलावा किसी भी तरीके के बेंचमार्क भी सेटअप यहाँ पर नहीं है। तो जो ईपीआर की पॉलिसीज़ हैं वो नज़र आती हैं ख़त्म। ओके, मतलब एक तरीके से जो पॉलिसी इंप्लीमेंट होनी चाहिए थी उस तरीके से नहीं हो रही है। इसके अलावा 2024 के बाद से ये चीज़ें जो है वो लागू होंगी रिसाइकलिंग रिप्रोसेस की। तो जो पे प्लास्टिक वेस्ट आज जनरेट यहाँ पर हो रहा है उसका क्या यहाँ पर होगा, क्या वो स्टोर किया जाएगा, डंप किया जाएगा, वाटर बॉडीज़ में जाएगा, उसके बारे में जानकारी उपलब्ध नहीं है। बहुत सारे क्रिटिकल गैप हैं, थोड़ा थोड़ा असेंबल करके एक अच्छा सा ऐसे आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इसी में अगर आप यहाँ पर देखें तो down to earth ने जो है वो बेसिकली बात की प्रोड्यूसर रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन से। ये क्या होती हैं इनके बारे में भी पता होना चाहिए। ये बेसिकली अगर आप देखो तो कोलैबोरेटिव प्रोसेस यहाँ पर हो जाती है प्लास्टिक वेस्ट को ख़त्म करने की, ओके, या किसी भी तरीके का वेस्ट हो सकता है उसको ख़त्म करने की। This is called producer responsibility organisation. देखो एक तो आपकी कंपनी हो गई जो वेस्ट को जनरेट करेगी, एक कंज्यूमर हो गया जिसने उसको यूज़ किया, यूज़ करने के बाद पैकेट वगैरह सब फेंक दिए, ओके। तो कंपनी डायरेक्ट इसको ना करके कलेक्ट वेस्ट को बीच में आपका प्रोड्यूसर रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन के जरिए इनको कलेक्ट करवाती है और ये जो प्रोड्यूसर रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन है ये इसको ऊपर सप्लाई कर देती है। तो बेसिकली अगर आप इसकी एक कोर डेफिनेशन को यहाँ पर देखें तो ये एक एजेंसी है that is contracted by the company, company के साथ कॉन्टैक्ट करती है जिससे कि वेस्ट को कलेक्ट किया जाए on the behalf of company, company के बिहाफ पर, ताकि कंपनी के ईपीआर टारगेट जो हैं वो पूरे हो सके। ओके, तो ईपीआर टारगेट पूरे करने के लिए काम यहाँ पर किया जाता है। पीआरओ जो हैं वो कहीं से भी वेस्ट को लेकर के आएंगे, okay, waste basically municipal bodies से यहाँ पर होगा, बट उनको कंपनी के ईपीआर टारगेट्स को ख़त्म करवाना है किसी भी तरीके से। ओके, तो कहीं से भी इस वेस्ट को यहाँ पर लेकर के आया जाएगा, डिफरेंट बंडल्स में, एल्यूमिनियम टिन से लेकर के पाउचेज वगैरह कुछ भी हो सकता है जो भी कंपनी ने यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट के अंदर लिखा होगा। ओके, तो ये सब चीज़ें कुछ उभर करके यहाँ पर आती हैं। The P R Os के साथ भी प्रॉब्लम नज़र आ रही हैं। वो कह रहे हैं कि it was running out of the space and the only option was to send the material for incineration to cement companies. इतना सारा इनके पास जो है वो बेसिकली कह सकते हैं कि वेस्ट इकट्ठा हो जाता है कि ऊपर जो कॉन्ट्रैक्ट कंपनीज हैं वो उपलब्ध नहीं हो पाती, वरना उनको पी आर ओस को भी यहाँ पर कमीशन देना पड़ेगा। तो ये भी कुछ चुनौतियाँ जो हैं वो निकल करके आ रही हैं। खैर ये सब आर्टिकल काफ़ी लंबा हो गया, बट इतनी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए।
इसके बाद आगे बात करें डाइजेस्ट आर्टिकल के अंदर लिखा हुआ था, जस्ट एक एक पॉइंट की कुछ खबरें हैं, इनको यहाँ पर ध्यान में रखना। राजस्थान के अंदर एक कंजर्वेशन रिजर्व है that is called Jorbir conservation reserve Bikaner के अंदर। यहाँ पर प्लास्टिक और नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट काफ़ी भारी मात्रा में जनरेट यहाँ पर हुआ है, जिससे कि वहाँ पर जो बर्ड्स का पॉपुलेशन है वो बेसिकली कम हो रही है प्रोटेक्टेड एरियाज़ के अंदर, और जो एनिमल करकसेज हैं वो भी वहाँ पर डंप किए जा रहे हैं, जिससे कि बर्ड्स है, लाइव स्टॉक है, उनके अंदर जो बेसिकली डिजीज़ का रिस्क है वो भी यहाँ पर बढ़ गया है। तो जस्ट नाम याद रखो कि आखिर जो है वो कंजर्वेशन एरिया क्या नाम है, जोरबीर कहाँ पर है, राजस्थान के अंदर न्यूज़ में है। उसके बाद बोन ऑफ कंटेंशन की बात की गई है पूरी दुनिया में अगर हम बात करें तो U N U N F triple C के बारे में सुना होगा आपने, ओके। इसकी ट्वेंटी सिक्स जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की मीटिंग थी ग्लासगो में हुई थी पिछले साल नवंबर में, ओके। तो इसमें बेसिकली कोप ट्वेंटी सिक्स के अंदर कई सारे अनाउंसमेंट किए गए थे। उन अनाउंसमेंट को डिस्कस करने के लिए छः से लेकर के सोलह जून दो हज़ार बाईस के बीच में जो एक तरीके से इनकी आ, आ, कह सकते हैं कि mid year climate change conference यहाँ पर ऑर्गेनाइज की गई, ओके। तो मतलब आने वाले समय में ट्वेंटी सेवन्थ कोप आएगी, ओके, वो ट्वेंटी सेवन्थ कोप जो है वो इजिप्ट के अंदर होगी, याद रखना इस चीज़ को, ओके। तो इजिप्ट के अंदर हम क्या करेंगे और हमने जो ग्लासगो के अंदर बातें की थी वो कितनी सच थी या कैसे हुई, उसके बारे में डिस्कस करने के लिए S B fifty six that is called subsidiary board subsidiary bodies meeting fifty six session यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया, ओके। जस्ट इतना याद रखना है, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, बॉन जर्मनी के अंदर। तो यही देखने के लिए काम हुआ कि भाई हमने ट्वेंटी सिक्स जो कोप मीटिंग थी उसके अंदर क्या किया और जो कोप ट्वेंटी सेवन होगी उसके अंदर हम क्या क्या करेंगे, उन सब के ऊपर डिस्कशन जो है वो स्टार्ट किया गया। कोप ट्वेंटी सेवन जो है वो इजिप्ट की प्रेसिडेंसी में होगी, जैसा कि यहाँ पर मैंने आपको बताया, और ये सब चीज़ें यहाँ पर निकल करके आती हैं। तो दो तीन बड़े इशू यहाँ पर आए, बेसिकली दो इशू यहाँ पर आए। एक एक तो इशू था क्लाइमेट फाइनेंस का। बात ये हो रही है कि कोप ट्वेंटी सेवन के अंदर में जो ग्लासगो में बात की गई थी, ओके, कोप ट्वेंटी सिक्स के अंदर ग्लासगो में जो बात की गई थी उसमें एडेप्टेशन फंड को डबल करने की बात की गई, ओके, तो उसको अप्लाई करेंगे कोप ट्वेंटी सेवन के अंदर, ये बात मीटिंग के अंदर में यहाँ पर निकल करके आई। और जो करंट टारगेट है हंड्रेड बिलियन डॉलर का, जो कि पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट से चला आ रहा है दो हज़ार पंद्रह से, वो ही पूरा नहीं हो पा रहा है। तो डेवलप्ड कंट्रीज से ये कैसे उम्मीद लगाई जा सकती है कि ये टारगेट को डबल करके 200 बिलियन डॉलर का करेंगे। तो ये कुछ इश्यूज निकल के आए। अभी जस्ट इनको ऐसे ही समझो, क्योंकि ये जब मीटिंग होगी तभी क्वेश्चन पूछा जाएगा, अदरवाइज अभी नहीं पूछा जाएगा, ओके। इसके बाद दूसरी जो बात है वो यहाँ पर निकल के आई एल एन डी फाइनेंस के ऊपर, that is called loss and damage finance. आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अभी लॉस एंड डैमेज फाइनेंस नाम की टर्म जो है वो न्यूज़ के अंदर थी, ये क्या होती है। तो जस्ट आपको इसकी डेफिनेशन पता होना चाहिए कि जो आपकी लॉस एंड डैमेज का मतलब ये होता है, देखो क्लाइमेट चेंज तो हो रहा है, ओके, क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो जो वल्नरेबल सोसाइटी है, कम्युनिटीज़ हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर है, उन सभी को नुकसान होगा। तो जो नुकसान उन्हें यहाँ पर हुआ क्लाइमेट चेंज की वजह से, उसकी भरपाई करने के लिए जो फंड डैमेज फंड तैयार किया जाएगा, फाइनेंस तैयार किया जाएगा, उसको कहेंगे लॉस एंड डैमेज फाइनेंस। तो क्लाइमेट चेंज की वजह से जो लॉस हुआ, जो डैमेज हुआ, उसको फाइनेंस करने के लिए, उसको पूरा करने के लिए जो फंड डेवलप किया जाएगा, that will be called loss and damage finance. तो loss and damage finance refers to the money जो कि कम्युनिटीज़ को दिया जाएगा जिन्होंने फेस किया है क्लाइमेट क्राइसिस के बर्न्ट को, बोझ को। Okay, it has been long been avoided by the developed countries. Developed countries इसमें ज़्यादा घुसना नहीं चाहती क्योंकि उनको पैसा देना पड़ेगा और पैसा कोई नहीं देना चाहता। तो दो चीज़ों के ऊपर बात यहाँ पर हुई, एक तो ये बात हुई कि जो एडेप्टेशन फंड है उसको डबल करने की ज़रूरत है और दूसरा एल एंड डी फाइनेंस की ज़रूरत है। इससे आगे आपको इसमें कुछ नहीं पढ़ना। उसके बाद बात करें इंडियन ओशन के अंदर माइक्रो प्लास्टिक के हाई लेवल्स जो हैं वो यहाँ पर नज़र आए हैं। अगर हम लगभग देखें तो इंडियन ओशन के अंदर average concentration of 50 microplastic पर क्यूबिक मीटर जो है वो यहाँ पर नज़र आता है। एनालिसिस किया गया माइक्रोप्लास्टिक का तो पता चला कि ये, अ, बेसिकली, अ, अ, इस आर्टिकल के अंदर अगर आप देखें ना, इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर ये बताया गया है कि जो माइक्रोप्लास्टिक के कंसंट्रेशन है इसको मापने की जो तकनीकें हैं वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब तकनीकें यहाँ पर हमारे पास मौजूद हैं। ख़राब तकनीक का मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम होता है और साथ ही साथ जो एरर रेट्स हैं कैलकुलेशन में वो भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं, जिससे हमें पता नहीं चल पाता कि एक पर्टिकुलर एरिया में एक्चुअली कितना माइक्रोप्लास्टिक का कंसंट्रेशन मौजूद है। तो उन सबसे निपटने के लिए एक नया जो बेटर एक्यूरेसी टूल डेवलप किया गया है, एक नया मेथड डेवलप किया गया है, that is called laser direct infrared chemical imaging. Okay, तो ये मेथड जो है वो इंफ्रारेड डिटेक्शन के बेस पर वर्क करेगा और मॉलिक्यूलर लेवल पर वर्क करेगा और सीधे सीधे देख करके बता देगा कि इंडियन ओशन के अंदर कितने तरीके की माइक्रोप्लास्टिक मौजूद है, कितना कंसंट्रेशन है, क्योंकि इंडियन ओशन के अंदर paint particles ninety forty nine percent के करीब हैं। इसके अलावा जो पॉलीथीन होती है that is called polythene, uh, terephthalates, that is called P E T, okay, 25% इसके पार्टिकल हैं। तो जितने भी माइक्रो, अ, बेसिकली प्लास्टिक मौजूद है उस माइक्रो प्लास्टिक के अंदर पेंट के पार्टिकल्स का कंस्टिट्यूशन है 49% और फिर आता है आपका पीटी का कंसंट्रेशन that is called 25%। Okay, तो ये जो है वो आपका इस मेथड के जरिए यहाँ पर इनको मापा जा सकता है। इनकी बेसिकली जो है वो आप एनालिसिस कर सकते हो ताकि इंटरवेंशन अच्छे लिए जा सकें। इसके बाद बात करें तो early onset on heat across the northern hemisphere नज़र आ रहा है। कहने का मतलब यह है कि आर्टिकल के अंदर जस्ट ये दिखाया गया है कि जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उसमें जो बड़ी-बड़ी सिटीज़ हैं वो भारी मात्रा में, अ, जो हीट वेव्स हैं उसको यहाँ पर फेस कर रही हैं। चाहे वो सिटी हो पेरिस की, चाहे वो सिटी हो लंदन की, चाहे वो नॉर्थ अफ्रीका हो, हर जगह पर ये देखने के लिए मिल रहा है। स्पेन है, जर्मनी है, टेम्परेचर जो है वो 10 डिग्री सेंटीग्रेड से यहाँ पर बढ़ गए। ऐसे ही यूएस है, सेंट्रल यूएस है, ईस्टर्न यूएस है, वहाँ पर भी ये चीज़ें देखने के लिए मिली। पाकिस्तान, इंडिया की बात करें तो वहाँ पर भी इंटेंस हीट वेव देखने के लिए मिली। UPSC क्वेश्चन पूछेगा, UPSC क्वेश्चन पूछेगा मेंस के अंदर, why are the European cities facing the extreme heat wave. European cities की बात करेगा, देगा पेरिस वगैरह ये सब क्यों आपका इस तरीके से हीट वेव को यहाँ पर जो है वो बेसिकली फेस कर रहे हैं, क्यों फेस कर रहे हैं, साइबेरिया में आग लग रही है लगातार क्यों, ये सब चीज़ें निकल करके आएंगी। तो ठीक है, ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाएगा और ये बहुत सिंपल है, आपको चार पांच पॉइंट जो है वो पता होने चाहिए कि किस वजह से ये सब चीज़ें जो है वो हो रही हैं। सिंपल सिंपल से पॉइंट जो है वो आपको यहाँ पर लिखने हैं। सबसे पहले आप ग्लोबल वार्मिंग के बारे में लिख सकते हैं। ग्लोबल वार्मिंग के अंदर ही आपको ग्रीन हाउस गैस वगैरह, क्लाइमेट चेंज के बारे में लिख करके आपको इन चीज़ों को जो है वो यहाँ पर ख़त्म करना है। दूसरे में आप जो है वो इरेटिक वेदर पैटर्न के बारे में लिखेंगे। ओके, इरेटिक वेदर पैटर्न के कारण जो है वो आपको देखने के लिए मिलेगा कि चीज़ें ख़राब होती चली जा रही हैं। इसके साथ साथ आप जो है वो तीसरा पॉइंट इस बारे में लिखेंगे कि जो बिल्डिंग्स अराउंड द सिटीज़ यहाँ पर बनाई जा रही हैं उनके अंदर जो मटेरियल है वो उस तरीके का नहीं है जिसकी वजह से सूरज की जो किरणें हैं, बेसिकली इंसोलेशन है, वो ज़्यादा से ज़्यादा रिफ्लेक्ट हो सके। ओके, तो इसकी वजह से जो है वो हीट वेव्स लगातार बढ़ रही हैं, यानी कि बिल्डिंग मटेरियल को आप जो है वो इस तरीके से करोगे। चौथा पॉइंट आप लिख सकते हो, जैसे कि थोड़ा सा अगर हम यहाँ पर सोचा जाए तो सिटीज़ क्यों इतनी ज़्यादा हीट वेव्स को फेस कर रही हैं, तीन पॉइंट यहाँ पर हो गए। फोर्थ पॉइंट में आप लिख सकते हो कि जो ड्रेनेज सिस्टम है वो प्रॉपर नहीं है। बेसिकली अगर आपको हीट वेव की इंटेंसिटी को कम करना है तो पानी जो है वो धरती के अंदर सीप होना चाहिए, लेकिन ड्रेनेज सिस्टम पूरे कंक्रीट के बने हुए हैं जिससे कि पानी जो है वो धरती के अंदर सीप नहीं होता है और जो, अ, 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 जो, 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 जो पर्टिकुलर इलाका है वहाँ का वो काफ़ी गर्म हो जाता है, जिससे हीट वेव की इंटेंसिटी जो है वो यहाँ पर बढ़ जाती है। ओके, तो एक जो है वो ड्रेनेज सिस्टम को भी आप यहाँ पर, अ, कहोगे कि उसकी वजह से हीट वेव जो है वो यहाँ पर बढ़ रही हैं। इसके अलावा ये क्वेश्चन जो है इसके चार पॉइंट बताए, और भी दो थोड़ा सा सोचोगे तो एक आधा पॉइंट और निकल आएगा। जैसे पांचवा पॉइंट के अंदर आप जो है वो लिख सकते हो कि जो एटमॉस्फेरिक कन्वेक्शन होते हैं उसकी वजह से एक कंसेप्ट होता है that is called heat island. Okay, तो, तो हीट आइलैंड का जो कंसेप्ट है वो भी यहाँ पर आप लिख सकते हो। हीट आइलैंड में बेसिकली सराउंडिंग एटमॉस्फेयर की तुलना में एक पर्टिकुलर इलाके का जो टेम्परेचर है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, जिससे कि सिटीज़ हीट वेव को एक्सपीरियंस यहाँ पर करती हैं। इसके बाद आप यहाँ पर लिख सकते हो कि जो आर्किटेक्चरल सिस्टम है वो भी प्रॉपर नहीं है। ओके, जिसको कहते हैं पैसिव आर्किटेक्चरल सिस्टम, उस तरीके का होना चाहिए। पैसिव आर्किटेक्चरल सिस्टम होना चाहिए लेकिन वो नहीं है, एक्टिव देखने के लिए मिल रहा है। ओके, तो ये सब चीज़ें भी आपको ध्यान में रखनी है। खैर यहाँ नहीं जाना था लेकिन मैंने आपको मेंस का एक अच्छा क्वेश्चन करा दिया। क्वेश्चन पूछा जाएगा पंद्रह नंबर में, क्योंकि जीएस पेपर थ्री का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाता है। ओके, तो ये चीज़ें ध्यान में रखनी है। खैर यहाँ पर तो आपको पता चल गया कि ओवरऑल टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, तो इसकी वजह से आप देखोगे कि ये सब चीज़ें भी बढ़ रही हैं। अब टेम्परेचर इंक्रीज होगा, एसी ज़्यादा चलेंगी, इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड बढ़ेगी, वो सब चीज़ें आप इंटरलिंक करना सीख लेंगे।
उसके बाद इंडिया में क्या चल रहा है उसको भी यहाँ पर देख लेते हैं। इंडिया के अंदर अगर हम देखें तो छत्तीसगढ़ की सरकार में जो है वो बेसिकली हसदेव अरण्य फॉरेस्ट जो है वो न्यूज़ में है। इसमें आपको ज़्यादा नहीं जाना, मैं पिछले चार महीने से इस न्यूज़ को पढ़ा रहा हूँ हर बार, ठीक है, कि हसदेव अरण्य फॉरेस्ट जो है वो कहाँ पर है, छत्तीसगढ़ के अंदर। जस्ट इतना ध्यान रखो, लोकल कम्युनिटीज़ प्रोटेस्ट कर रही हैं, माइनिंग प्रोजेक्ट वगैरह यहाँ पर ओपन किए गए हैं, जस्ट इतना याद रखो। इसके बाद अगर आप देखें तो गुजरात के अंदर जो कैटल्स हैं उनमें लंपी स्किन डिजीज़ देखने के लिए मिली। ये एक इन्फेक्शियस वायरल डिजीज़ है जिसकी वजह से एनिमल्स में फीवर, फ्लूइड एक्सक्रीशन के सिस्टम्स जो हैं वो देखने के लिए मिल रहे हैं। ओके, तो ये देख सकते हो। ओके, तो ये जो है वो लंपी स्किन डिजीज़ है, इसको भी आप यहाँ पर जस्ट याद रखो। ये एक एक पॉइंट की चीज़ें हैं, इसमें आपको नोट पोर्ट बनाने की जरूरत नहीं है। ओके, जस्ट ऐसे न्यूज़ के अंदर रखो, काम खत्म। इसके अलावा अगर हम देखें तो फॉरेस्ट फायर लग गई किन्नौर डिस्ट्रिक्ट हिमाचल प्रदेश के अंदर, जहां से आप देखोगे कि चिलगोजा के बहुत सारे प्लांट्स डिस्ट्रॉय हो गए। ओके, तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है। चिलगोजा जो पाइन है वो एक इंपॉर्टेंट सोर्स हो जाता है फूड का और एक्सपोर्ट भी किया जाता है रीजन में से। उसके बाद अगर हम देखें तो इंटरनल डिस्प्लेसमेंट रिपोर्ट जो है वो बेसिकली यहाँ पर रिलीज़ की गई यूएन के द्वारा, और उन्होंने बताया कि इंडिया के अंदर टोटल 4.9 मिलियन इंटरनल डिस्प्लेसमेंट हुए हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा नहीं हुए, दुनिया में सबसे ज़्यादा चाइना के अंदर हुए हैं, दूसरे नंबर पर फिलीपींस के अंदर हुए हैं और तीसरे नंबर पर इंडिया के अंदर में ये यहाँ पर हुए हैं। तो रिपोर्ट जो है वो रिलीज़ की गई यूएन के द्वारा, और बेसिकली यूएन के अंदर जो नॉन प्रॉफिट है that is called internal displacement monitoring centre, उसने इस चीज़ को यहाँ पर जो है वो कंपाइल किया। तो ये थोड़े थोड़े से पॉइंट जो है वो याद रखो, एक एक पॉइंट की चीज़ें थी। ऐसे ही ग्लोबल लेवल पर भी एक एक पॉइंट की जो चीज़ें यहाँ पर चल रही हैं वो ये हैं कि चाइना ने अनाउंस किया है जून सत्रह को कि ये जितने भी नए स्टील के, कुकिंग ऑयल के या रिफाइनरी हैं या सीमेंट ग्लास प्रोजेक्ट हैं, की जोन्स के अंदर उनमें लोअर करेगा पॉल्यूशन को, कार्बन इमिशन को कम करने की कोशिश करेगा। ओके, तो ग्रीन हाउस गैस के इमिशन को कंट्रोल यहाँ पर किया जाएगा और फॉल्स इमिशन डाटा है या उन सबको यहाँ पर ख़त्म किया जाएगा। तो चाइना ने किया, चाइना कहता है जैसे इंडिया कहता है, करते नहीं है लेकिन चलता है, डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, ऐसा ही चलता है। उसके बाद तंजानिया की सरकार न्यूज़ के अंदर आई। तंजानिया में आपको एक एरिया का नाम याद रखना है, area match of the following में पूछा जाएगा, that is called Ngorongoro, ठीक है, ठीक है, इस तरीके से इस एरिया को याद रखो, न्यू दिमाग में रखो, प्रोनाउंसिएशन में कुछ नहीं रखा, ठीक है। तो ये जो कंजर्वेशन एरिया है ये बेसिकली तंजानिया में है, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर जो नेटिव मसाई कम्युनिटी है इनको डिस्प्लेस किया जा रहा है यहाँ से, ओके, क्योंकि लगभग जो एरिया है एक लाख पचास हज़ार हेक्टेयर का, उसको डिमार्केट किया गया है ऑफिशियल प्रोजेक्ट के लिए, तो जिसकी वजह से जो मसाई ट्राइब्स हैं उनको यहाँ से डिस्प्लेस किया जा रहा है। ये बिल्कुल भी सही नहीं, जिसकी वजह से ये एरिया जो है वो न्यूज़ के अंदर आया। आपको जस्ट एरिया का नाम याद रखना है और एरिया कहाँ पर है और मसाई ट्राइब के कारण न्यूज़ के अंदर आया। नेपाल के अंदर देखें तो नेपाल में बेसिकली जो एवरेस्ट बेस कैंप था वो आपका खुम्बू ग्लेशियर के अंदर में यहाँ पर था।
याद रखना है कि खुम्बू ग्लेशियर कहाँ है। क्यों याद रखना है? क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्लेशियर ऐसा है जो कि हाल ही में बहुत ही भारी मात्रा में डी स्टेबलाइजिंग हो रहा है और बहुत ही तेज़ी से मेल्ट यहाँ पर हो रहा है, इंडिया के पास में पड़ता है, इस तरीके से पूछ सकता है इन चीज़ों को। ओके, तो खुम्बू ग्लेशियर के बारे में आपको याद रखना है, यहाँ पर एवरेस्ट का बेस कैंप नेपाल के अंदर सेटअप था, लेकिन ग्लोबल वार्मिंग और ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण बहुत तेज़ी से पिघल रहा है, जिसकी वजह से जो बेस कैंप है उसमें खतरा यहाँ पर हो सकता है। ये बेस कैंप लगभग 5000 मीटर की ऊंचाई पर है और चूँकि ग्लोबल वार्मिंग हो रही है तो खुम्बू ग्लेशियर जो है वो बहुत तेज़ी से डीस्टेबलाइज हो रहा है। किसी भी दिन जो है वो बेस कैंप यहाँ पर ख़त्म हो सकता है, जिससे कि लोगों को भी नुकसान होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसान होगा, तो उससे पहले ही इसको हटाया जा सकता है। खुम्बू ग्लेशियर मेल्ट भी हो रहा है एक मीटर पर ईयर के हिसाब से। उसके बाद आगे यहाँ पर बात करें तो ऑस्ट्रेलिया के नए जो प्राइम मिनिस्टर हैं that is called Anthony Albanese, okay, और इन्होंने जो है वो जून सोलह में, ओके, सोलह जून को एक नए टारगेट यहाँ पर सेटअप करे। इन्होंने कहा कि 2005 में हम जितना कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन करते थे उसका 43% जो है वो हम यहाँ पर कम कर देंगे। ओके, और पिछली जो सरकार थी उसने कहा था कि 26 से 28% कम करेंगे, तो नई सरकार ने कहा है कि हम 43% कम करेंगे। बहुत ही ज़्यादा एम्बिशियस टारगेट लेकर के यहाँ पर चल रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, ऑस्ट्रेलिया की न्यूज़ है, हमारे किसी काम की ज़्यादा है नहीं। इसके बाद ये ज़रूर कीजिएगा लाइक शेयर और सब्सक्राइब, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। ओके, इससे मोटिवेशन यहाँ पर मिलता रहता है। उसके बाद अगर हम बात करें नाइबर्स एंड लिखा हुआ है, बेसिकली बात हो रही है जूट कल्टीवेशन की। ओके, इंडिया की जो जूट इकोनॉमी है वो आ, आ, पिछले एक दशक के अंदर देखने के लिए मिला है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी नहीं रही है। ओके, बांग्लादेश जो है वो उसने अपना प्रोडक्शन तो इंक्रीज़ किया है, साथ ही साथ उसने एरिया भी यहाँ पर इंक्रीज़ किया है, लेकिन अगर हम यहाँ पर देखें, ओ sorry, Bangladesh has not just increase its production and acreage but also capture the global finished product market. देखो एक बात याद रखना कि जूट जो है वो सबसे ज़्यादा इंडिया के अंदर यहाँ पर उगती है। ओके, सबसे ज़्यादा जूट जो है वो इंडिया के अंदर प्रोडक्शन होता है, लेकिन सुपीरियर क्वालिटी की जो जूट है वो आपको बांग्लादेश के अंदर देखने के लिए मिलेगी। तो इंडिया बड़ा प्रोडक्शन हाउस था, ओके, बांग्लादेश दूसरे नंबर पर था, लेकिन क्वालिटी के मामले में बांग्लादेश पहले नंबर पर है, इंडिया दूसरे नंबर पर है। बाकी कुछ पॉइंट्स को आर्टिकल से निकालने की कोशिश यहाँ पर करते हैं। अगर हम यहाँ पर देखें तो आपको नज़र आएगा कि production of this cash crop that is called jute की crop has fallen by over the thirteen percent in the past decade. तो पिछले डिकेड के अंदर अगर हम देखें, पिछले 10 सालों के अंदर में देखें तो लगभग 13% से एरिया जो है वो यहाँ पर कम हो गया है। 2011-12 में 2.3 मिलियन टन उगता था, लेकिन 2021-22 में सिर्फ 1.77 मिलियन टन जो है वो यहाँ पर उगा है। ये ऑफिशियल डाटा है, union minister of agriculture and farmer welfare ने मई 2022 में इस डाटा को यहाँ पर रिलीज़ किया। सेम डाटा अगर हम commission for agriculture cost and prices के हिसाब से देखें तो वो भी यही नज़र आता है। आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इतना सब डाटा जानने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब कंट्री जो है वो बेसिकली अगर हम देखें इसके अंदर में तो वेस्ट बंगाल की बात हो रही है। वेस्ट बंगाल कंट्री का लार्जेस्ट जूट प्रोड्यूसिंग स्टेट है। लगभग अगर हम देखें तो जितनी भी जूट मिल इंडिया के अंदर में मौजूद हैं, लाइक 93 जूट मिल्स हैं, उसमें से 70 मिल्स जो हैं वो आपकी वेस्ट बंगाल के अंदर में ही मौजूद हैं। The area under jute has reduced by 0.1 million hectare 2000, मतलब पिछले दशक के अंदर बा, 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 जो आपका वेस्ट बंगाल है वहाँ पर एरिया इतना कम हुआ है। ये याद रखने की जरूरत नहीं है, बट ये याद रखो कि लार्जेस्ट जूट प्रोड्यूसिंग स्टेट यहाँ पर निकल करके आता है। जूट बेसिकली बहुत ही हाईली प्रॉफिटेबल जो बेसिकली प्रोफेशन एक तरीके से है। इसकी जो पत्तियाँ यहाँ पर होती हैं वो मार्केट में बेची जाती हैं, वेजिटेबल के तौर पर खाया जाता है। इवन क्रॉप हार्वेस्टेड होने से पहले इसकी पत्तियों को मार्केट में बेचा जाता है। इसका जो इनर स्टेम होता है, तना बेसिकली, ओके, इनर पार्ट जो है वो बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, पेपर मैन्युफैक्चरिंग वहाँ से की जाती है, जबकि उसकी जो आउटर लेयर होती है उससे फाइबर जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। तो फिर ये जो जूट इकोनॉमी है इसमें इतनी बड़ी प्रॉब्लम्स कहाँ से आ रही हैं? हमारा जो बेसिकली पूरा का पूरा जूट है वो किसी न किसी तरीके से इस्तेमाल यहाँ पर हो रहा है। ओके, उससे फाइबर बन रहे हैं, उससे पेपर इंडस्ट्री में मदद मिल रही है, उससे वेजिटेबल क्रॉप मिल रही है। ओके, तो फिर हम इकोनॉमी को इतना ज़्यादा नुकसान क्यों पहुँचा रहे हैं, स्पेशली द जूट इकोनॉमी को? तो उसके पीछे के कुछ रीज़न है, छः रीज़न यहाँ पर जो है वो पूरे आर्टिकल में दिए गए थे। वो छः के छः रीज़न जो है वो मैं यहाँ पर वो बाहर करके लाया हूँ। स्पेशली प्रॉब्लम जो है वो इंडिया के साथ आ रही है। बांग्लादेश अपनी जूट इकोनॉमी को सस्टेनेबल और सक्सेसफुल बनाए रखे हुए है, इंडिया में ये प्रॉब्लम ज़्यादा नज़र आती हैं। तो ये जो छः पॉइंट्स हैं ये अलग-अलग जगह से उठा गए हैं, मतलब down to earth के अलग-अलग पेज पर लिखे हुए थे ताकि आपको टाइम भी यहाँ पर सेव रहे। पहला चीज़ निकल के आती है कि सारा का सारा जो मार्केट है वो बांग्लादेश धीरे-धीरे जो है वो कैप्चर कर रहा है। तो इंडिया के लिए जो बेसिकली मार्केट है वो उतना ज़्यादा बचा नहीं है, तो मार्केट की एक्सेस जो है वो यहाँ पर कम होती चली जा रही है। जब मार्केट की एक्सेस कम होती चली जाएगी तो प्राइस भी धीरे-धीरे फॉल होने शुरू हो जाएंगे। जब प्राइस फॉल होंगे तो गवर्नमेंट की प्रायोरिटी बनती है कि वो उसको प्रोक्योर करे और अपने स्तर पर उसको यहाँ पर बेचे ताकि किसानों को एक अच्छी आमदनी उपलब्ध यहाँ पर होती रहे। तो जो प्राइस हैं वो फैल हो रहे हैं, जबकि जूट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया जो कि एक गवर्नमेंट ओन्ड एंटरप्राइजेज है, ओके, जो कि रो जूट को प्रोक्योर करती है एमएसपी पर, उसने कोई भी इंटरवेंशन यहाँ पर नहीं लिया, मतलब किसानों की मदद के लिए एमएसपी पर ये सामने नहीं उभर करके आई। तीसरी प्रॉब्लम ये है कि बांग्लादेश से जो हम इंपोर्ट यहाँ पर करते हैं, imports from Bangladesh, okay, have adversely affected the domestic industry. अब मैंने आपको बताया कि बांग्लादेश में सुपीरियर क्वालिटी की जो है वो जूट जो है वो बनाई जाती है, तो उसको इंपोर्ट किया जाता है इंडिया के अंदर, जिससे कि डोमेस्टिक इंडस्ट्री को हर्ट देखने के लिए यहाँ पर मिलता है। Bangladesh has traditionally enjoyed a comparative advantage in the export of jute products. Okay, तो बांग्लादेश का एक ट्रेडिशनल एडवांटेज भी है because low cost production वहाँ पर होता है। ये भी एक चुनौती इंडिया के लिए है कि इंडिया में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा हाई है। स्पेशली अगर हम देखें तो बांग्लादेश के अंदर जो वेजेस हैं वो भी यहाँ पर लो हैं, जो पावर टैरिफ्स हैं वो भी यहाँ पर फेवरेबल हैं, कैश सब्सिडी भी दी जाती है एक्सपोर्ट पर और फाइबर क्वालिटी भी बेटर यहाँ पर है। तो इसकी वजह से जो बांग्लादेश है उसमें लो प्राइसेस देखने के लिए मिलते हैं जूट प्रोडक्ट के, जिससे कि उसका इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी आसान हो जाता है।
फिर पांचवा पॉइंट तो क्वालिटी के ऊपर ही है। क्वालिटी में मैंने आपको बताया कि इंडिया में जो जूट यहाँ पर उगती है उसकी क्वालिटी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। जूट मिल्स जो हैं are marred by the issue of machinery modernisation. India के अंदर जो मिल्स हैं उसमें मशीनरी उतनी ज़्यादा मॉडर्न नहीं है। मिस मैनेजमेंट देखने के लिए मिलता है, लेबर शॉर्टेज भी यहाँ पर है और साथ ही साथ अनरेस्ट और डिपेंडेंस ऑन द गवर्नमेंट ज़्यादा नज़र आती है। तो जो, अ, बेसिकली आप मिलेगा कि ये सारे पॉइंट्स अगर आप लिखते हो कि इंडिया में जूट इकोनॉमी की क्या प्रॉब्लम्स हैं तो ये चीज़ें नज़र यहाँ पर आएंगी। ओके, तो छः पॉइंट्स हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, नीचे से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, इसको यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा बात करें अगर हम प्रोक्योरमेंट की, तो मैंने आपको बताया कि J C I that is called jute corporation of India M S P पर सरकार के बिहाफ पर किसानों से जूट को यहाँ पर प्रोक्योर करती है। तो प्रोक्योरमेंट जो है वो पुअर नज़र आ रहा है। ओके, और जबकि सरकार को ये जो है वो खरीदना चाहिए था, क्योंकि सरकार ही है जो कि लार्जेस्ट बायर है जूट बैग्स का, वो इससे जूट के बैग्स यहाँ पर जो है वो तैयार करवाते हैं एम एस एम ई वगैरह के through, which from the highest share the total jute product manufactured in the country. सरकार ने एक स्पेशल लॉ भी यहाँ पर रिलीज किया था, that is called the jute packaging material compulsory use in packaging commodities act 1987, जिसको कहते हैं जे पी एम ए एक्ट। इसके अंदर में ये लिखा हुआ था कि जो फूड ग्रेन यहाँ पर है उसमें पैकेजिंग मटेरियल का इस्तेमाल में जूट का इस्तेमाल किया जाएगा, मतलब पॉलीथीन वगैरह के अंदर आप जो हैं वो पैकेजिंग नहीं करोगे, आप जूट के बैग्स के अंदर पैकेजिंग करोगे फूड ग्रेन्स की। एक्ट के अंदर ये भी मैंडेट किया गया कि 2017 से जितने भी फूड ग्रेन्स हैं वो 100 के 100% फूड ग्रेन्स जूट के बैग्स के अंदर ही पैक होने चाहिए, that is called mandatory use of jute packaging. और इन्होंने ये भी कहा कि जितनी भी शुगर यहाँ पर जनरेट हो रही है उसका 20% शुगर जो है वो जूट पैकेजिंग के अंदर में होना चाहिए। Due to this, jute sacks account for 70% of the total production of jute industry. तो इसी वजह से जो जूट इंडस्ट्री यहाँ पर है उससे मैक्सिमम जो है वो जूट के बैग्स बनाए जाते हैं, क्योंकि सरकार ने इस बात को ये कह दिया है कि जो है वो आप 100% फूड ग्रेन और 20% शुगर जो है वो उसका पैकेजिंग जूट बैग्स के अंदर यहाँ पर करोगे। ओके, तो ये चीज़ें थोड़ी सी ध्यान में रखो। एक्ट के बारे में याद रखना है, इंपॉर्टेंट हो जाता है, और कितने कितने परसेंट मैंडेट है ये भी आपको याद रखना है। दिस इज मैंडेटरी, ओके, 2017 से याद रखना है इन चीज़ों को, इग्नोर नहीं करना, हर चीज़ को इग्नोर थोड़ी करेंगे। ओके, उसके बाद अगर हम देखें लिखा हुआ है द बांग्लादेश स्टोरी। इंडिया के अंदर प्रोडक्शन और एक्रिएज दोनों जो हैं वो लगातार डिक्लाइन हुआ है। पिछले डिकेड के अंदर मैंने आपको बताया कि एक कल्टीवेशन एरिया भी यहाँ पर डिक्लाइन हुआ है, लगभग 13% से डिक्लाइन हुआ है, और साथ ही साथ प्रोडक्शन भी जो है वो डिक्लाइन हुआ है। बांग्लादेश के अंदर प्रोडक्शन और एरिया अंडर द जूट वो ओवर द ईयर्स इंक्रीज यहाँ पर हुआ है। ये दोनों पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान में रखने हैं। इंडिया के अंदर कम हो रहा है, बांग्लादेश के अंदर ज़्यादा हो रहा है, लेकिन इंडिया अब भी जूट का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, स्पेशली एक्रिएस के क्षेत्र में। ओके, कम हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि बांग्लादेश से कम हो गया, थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन बांग्लादेश की तुलना में अभी भी ज़्यादा है। बांग्लादेश जो है वो लार्जेस्ट कल्टीवेटर के रूप में उभर करके आया। ओके, अब एरिया हमारे पास ज़्यादा है लेकिन कल्टीवेशन और प्रोडक्शन जो है वो यहाँ पर ज़्यादा हो रहा है। इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें तो Bangladesh is the largest cultivator, it has account for nearly 75% of the global jute export. ये भी देखो, बांग्लादेश जो है जितना भी ग्लोबल जूट एक्सपोर्ट होता है उसका 75% कंस्टिट्यूट करता है, जबकि इंडिया सिर्फ और सिर्फ 7% कंस्टिट्यूट करता है। अब आप समझ गए होंगे कि प्रॉब्लम कहाँ पर आ रही है। ओके, प्रॉब्लम यहीं पर ही है। एक कंट्री जो कि एरिया में भी कम है वो आपका यहाँ पर 75% तक घिरे हुए है एरिया, और इंडिया जो है वो सिर्फ और सिर्फ 7% तक घिरे हुए हैं। तो ये चीज़ें जो हैं वो थोड़ी सी निकल करके आती हैं। और, अ, इंडिया जो है वो इंपोर्ट भी करता है बांग्लादेश से सुपीरियर क्वालिटी की जूट को, जिसकी वजह से जो इंडिया, अ, की डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज़ हैं उनको भी मार यहाँ पर पड़ती है। तो आप देख सकते हो कि 1970 से लेकर के 2019 तक इंडिया का जो प्रोडक्शन है वो दिखाया गया है। ब्लू कलर का ग्राफ अगर हम देखें तो प्रोडक्शन का गैप जो है वो लगातार ज़्यादा ही मिलेगा। ओके, किसी किसी साल छोड़ सकते हैं। ओके, ये गैप देखो आप, और इंडिया का ऊपर का ग्राफ है तो ये ज़्यादा ही मिल रहा है, लेकिन कुछ समय में जो है वो ये चीज़ नीचे की तरफ गई है। अगर आप देखो 2010 से स्पेशली, मैं इसको क्लियर करता हूँ। ओके, ब्लू कलर, ओके, तो ब्लू कलर का ग्राफ देखो, इंडिया का प्रोडक्शन स्पेशली 2010 से नीचे की तरफ जा रहा है और बांग्लादेश का जो प्रोडक्शन है वो ऊपर की तरफ में यहाँ पर जा रहा है। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि प्रोडक्शन जो है वो इस तरीके से नज़र आ रहा है। ओके, दूसरी चीज़ अगर हम यहाँ पर देखें कि कितना एरिया हार्वेस्ट किया गया तो वो भी इंडिया का लगातार नीचे की तरफ जा रहा है और बांग्लादेश का जो है वो ऊपर की तरफ जा रहा है। बस यही चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। इसके पीछे के कारण क्या हैं तो वो मैंने आपको छः कारण यहाँ पर बताए। सारा का सारा डाटा जो है वो एफ ए ओ यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन से उठाया गया है। ओके, तो production and area under the jute has declined in India in the past decade, but in the Bangladesh ये सारा का सारा इंक्रीज हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हो। ऐसा ही आपको हार्वेस्ट में नजर आएगा। अब करा क्या जा, कुछ सुझाव दिया जा, वे फॉरवर्ड के अंदर कुछ लिखोगे तो वे फॉरवर्ड के अंदर आपको जस्ट एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखना है। पहले तो जो मैंने आपको गैप्स बताए उनको पूरा करो वगैरह वगैरह, इस टाइप से लिख सकते हो। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो डाइवर्सिफिकेशन के लिए किया जा सकता है। देखो बेसिकली जूट जो है मैंने बताया कि 75% जो जूट है वो सिर्फ और सिर्फ जूट बैग्स को बनाने में इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है। तो हम जो सिर्फ जूट बैग्स हैं उसकी जगह कुछ और मैन्युफैक्चरिंग करने में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Diversification is key if India's want to make the jute market successful. Demand for diversified product वो लगातार डोमेस्टिकली क्रिएट हो रही है। This can be a big boost, तो क्योंकि हमने सिंगल यूज़ प्लास्टिक को भी जो है वो ख़त्म करा, करा है, तो इसका मतलब ये है कि अब जूट जो है वो यहाँ पर बढ़ेगा और जब उसका मार्केट यहाँ पर बढ़ेगा तो उसको सपोर्ट करने की ज़रूरत है। इसका मतलब ये है कि प्रोडक्ट जो है वो और ज़्यादा डेवलप करने पड़ेंगे जूट के, ताकि जो प्लास्टिक है वो धीरे धीरे वाइप आउट हो तो जूट उसकी जगह पर यहाँ पर ले सके। Currently 92% of the domestic, uh, jute produ-, produced is used for packaging purpose. Okay, 92% जो है वो पैकेजिंग पर्पज़ में इस्तेमाल हो रहा है, जबकि बाकी जो 8% है वो अदर प्रोडक्ट बनाने में इस्तेमाल हो रहा है। तो इसमें हम और डाइवर्सिफिकेशन कर सकते हैं, मतलब सिर्फ और सिर्फ फोकस जो है वो जूट प्रोडक्ट या फिर पैकेजिंग के लिए इस्तेमाल ना किया जाए, बाकी और भी प्रोडक्ट हैं जो कि प्लास्टिक को एलिमिनेट करने में हमारी मदद कर सकते हैं, जैसे बॉटल्स वगैरह हैं वो सब बना सकते हैं। ओके, तो उसमें भी इस्तेमाल जो है वो यहाँ पर किया जा सकता है। ओके, तो ये सब चीज़ें हैं और काफ़ी सारे बैग वगैरह हैं, ओके, वो सब भी यहाँ पर हो सकते हैं। तो थोड़ा बहुत याद रखो, डाइवर्सिफिकेशन इज़ द की, इस पॉइंट को आप यहाँ पर ध्यान में रखोगे। ओके, तो ये सब चीज़ें नज़र आनी चाहिए। उसके बाद अगर हम आगे बात करें तो लिखा हुआ है जेनेटिक अनडूइंग। ये आर्टिकल खूबसूरत है, इसको ध्यान से सुनते रहिएगा। यहाँ पर जो है वो बेसिकली इन ब्रीडिंग की प्रॉब्लम्स के बारे में बताया गया है। इन ब्रीडिंग बेसिकली अगर आप देखो तो एक ही जैसे लोगों के बीच में यहाँ पर, अ, जो मेटिंग की प्रोसेस है that is called inbreeding specially. Okay, तो ये जो है वो नज़र आता है कि इन ब्रीडिंग के कारण जो जेनेटिक डाइवर्सिटी है वो धीरे-धीरे यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। जेनेटिक डाइवर्सिटी ख़त्म होने का मतलब ये है कि जीन में जो चेंजेस यहाँ पर हैं वो नहीं हो पाते, जिससे कोई भी डिजीज़ आएगी तो पूरी की पूरी पॉपुलेशन को ख़त्म कर देगी, क्योंकि पूरी पॉपुलेशन के जीन एक जैसे यहाँ पर हैं, उनमें कोई भी चेंजेस नज़र नहीं आ रहे। This is the local thing जो मैंने आपको बताई, ये एक ओवरव्यू था, एक ओवर आइडिया था। डिटेल में जाते हैं तो चीज़ें और ज़्यादा क्लियर यहाँ पर होती हैं। इनब्रीडिंग की बात करें तो बैड है किसी भी स्पीसीज़ के लिए, इनब्रीडिंग बिल्कुल भी सही नहीं है। ओके, और स्पेशली जब वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड एनिमल हो, जैसे कि बंगो, बंगाल टाइगर है। ओके, तो राजस्थान के अंदर भी जो टाइगर है वो यहाँ पर पाए जाते हैं, स्पेशली रणथंभौर टाइगर रिजर्व के अंदर। ओके, तो वहाँ पर जो ये टाइगर्स पाए जाते हैं उनकी पॉपुलेशन धीरे धीरे कम हो रही है और उसके पीछे का कारण जो है वो साफ साफ निकल करके आ रहा है। वो कारण यहाँ पर है आपका इनब्रीडिंग। ओके, इनब्रीडिंग के कारण रणथंभौर टाइगर रिजर्व में टाइगर्स की पॉपुलेशन कम यहाँ पर हो रही है, तो ये चीज़ें नज़र आनी चाहिए। इस समय वर्तमान में टाइगर्स की पॉपुलेशन कितनी है, डाटा याद रखिएगा 2967 है। एग्जैक्ट पॉइंट याद रखने हैं, ओके, ना इधर ना उधर, क्योंकि गिनती के बचे हैं तो याद रखने हैं। ओके, तो 2018 की सेंसस है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की, इनके हिसाब से चीज़ें नज़र आती हैं। बात करते हैं फ्रेगमेंटेशन की। देखो, The fragmentation of the habitat is sequestrating the species into the small and isolated population with the high chance of extinction. इस चीज़ को थोड़ा सा यहाँ पर समझने की कोशिश अगर हम करें तो ये यहाँ पर लाइन ये कहने की कोशिश कर रही है, मान लो कि एक बड़ा लैंड पैच है, इसके अंदर बहुत सारे जो, अ, टाइगर ही ले लो, ठीक है, टाइगर यहाँ पर रहते हैं। जैसे जैसे लैंड फ्रेगमेंटेशन होता रहेगा, लेट से 100 टाइगर रह रहे थे तो अब ये 25-25 यहाँ पर बढ़ गए। और ज़्यादा लैंड फ्रेगमेंटेशन यहाँ पर होगा तो 10-10 5-5 टाइगर्स के जो ग्रुप्स हैं वो अलग-अलग यहाँ पर बन जाएंगे और वो किसी और दूसरे एरिया में मूव नहीं करेंगे। मतलब जो इसमें है वो इसमें ही रहेगा, जो इसमें है वो इसमें ही रहेगा। तो इस तरीके से लैंड फ्रेगमेंटेशन जो है वो स्पीसीज़ को बांट देता है। जब स्पीसीज़ को बांट देता है तो इन ब्रीडिंग शुरू हो जाती है। इन ब्रीडिंग शुरू हो जाती है तो यहाँ पर आपको प्रॉब्लम नज़र आती है कि स्पीसीज़ आइसोलेटेड हो जाती हैं, पॉपुलेशन स्मॉल हो जाती है, उनके एक्सटिंक्शन के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं। फ्रेगमेंटेशन होता है, लैंड पैचेस छोटे-छोटे होते चले जाते हैं जिससे इनब्रीडिंग बढ़ती है, मतलब आपस के लोगों में ही जो है वो मीटिंग के प्रोसेस शुरू हो जाती है। ओके, तो इसके कारण जो है वो जेनेटिक डाइवर्सिटी कम हो जाती है। जेनेटिक डाइवर्सिटी कम यहाँ पर हो जाएगी तो डिजीज़ वगैरह से जो वल्नरेबिलिटी है वो यहाँ पर इंक्रीज़ हो जाएगी, मतलब डिजीज़ लगने के जो चांसेस हैं वो ज़्यादा यहाँ पर हो जाएंगे। तो जहाँ पर हाई इनब्रीडिंग होती है वहाँ पर जो है वो आपको नज़र आएगा कि डिजीज़ ज़्यादा होती हैं, जिसकी वजह से टाइगर्स की डेथ होनी शुरू हो जाती है या किसी और एनिमल की, और यहाँ पर जो है ये लूप क्रिएट हो जाता है जिससे कि पॉपुलेशन धीरे धीरे एक्सटिंक्ट यहाँ पर हो जाती है। तो रणथंभौर टाइगर रिजर्व के अंदर भी सेम सिचुएशन जो है वो नज़र आ रही है। टाइगर जो है वो वहाँ पर 60 से लेकर के 100 के ग्रुप में हो सकते हैं, 1000 के ग्रुप में हो सकते हैं। स्टडीज़ ने एनालाइज किया, उन्होंने कई सारे पैके जो बेसिकली स्मॉल आइसोलेटेड प्लेस देखे जहाँ पर 100 टाइगर से कम थे, ओके। फिर लार्ज कनेक्टेड एरियाज भी देखे जहाँ 300 टाइगर से कम थे, और इन्होंने यही सब चीज़ें निकल करके आई कि impact of inbreeding and inheritance of harmful alleles और genetic variants that raise vulnerability to the disease. तो यही चीज़ें निकल करके आई कि जहाँ पर पॉपुलेशन कम होगी वहाँ इनब्रीडिंग शुरू हो जाएगी, और इनब्रीडिंग शुरू हो जाएगी तो डिजीज़ से वल्नरेबिलिटी यहाँ पर बढ़ जाएगी, जिससे उनकी पॉपुलेशन जो है वो लगातार डिक्लाइन यहाँ पर हो जाएगी। तो ये एक तरीके से इनब्रीडिंग के बारे में बताया गया है। आप देख सकते हो मैंने बताया कि इनब्रीडिंग जो है वो बेसिकली क्लोज रिलेटेड स्पीसीज के अंदर में मेटिंग की प्रोसेस होती है। तो इसमें अगर आप देखोगे तो ये मान लो ब्रदर एंड सिस्टर इस तरीके से हैं। एक बार अगर मेटिंग की प्रोसेस हुई कोई दिक्कत नहीं, चल जाएगा, ठीक है, ब्रदर सिस्टर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन जैसे ही ये काम यहाँ पर हुआ, ओके, जैसे ही ये वाली प्रोसेस यहाँ पर हुई इनब्रीडिंग की पहली बार में, तब आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा कि इनब्रीडिंग इंक्रीज यहाँ पर हो गई। इनब्रीडिंग इंक्रीज यहाँ पर हुई तो पॉपुलेशन की एबिलिटी सर्वाइव करने की और रिप्रोड्यूस करने की वो कम हो गई, खत्म नहीं हुई, ये कम हो गई, और इसको कहा जाता है इनब्रीडिंग डिप्रेशन। इनब्रीडिंग का डिप्रेशन यहाँ पर आ जाता है। ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं कि what is this inbreeding depression. जैसे ही दोबारा से इनब्रीडिंग की प्रोसेस यहाँ पर हुई, अब जो ऑफ स्प्रिंग्स यहाँ पर होंगी वो कमज़ोर होनी शुरू हो जाएंगी, उनके अंदर बीमारियाँ आनी शुरू हो जाएंगी क्योंकि उनके अंदर जेनेटिक डाइवर्सिटी नहीं है। तो कुछ हैं जो इल होंगे, ओके, लेकिन कुछ होंगे जिनकी डेथ भी हो जाएगी। तो ये चीज़ें नज़र आएंगी। तो जो इंडिविजुअल्स यहाँ पर निकल करके आएंगे इनब्रीडिंग के थ्रू, उनमें म्यूटेशंस तो यहाँ पर होंगे, लेकिन उनकी जो सर्वाइवल की एबिलिटी है वो यहाँ पर लिमिट हो जाएगी, म्यूटेशंस डैमेज होने शुरू हो जाएंगे और पॉपुलेशन जो है वो नेचुरल सिलेक्शन के थ्रू खत्म होनी शुरू हो जाएगी। That is called purging, okay. तो इस प्रोसेस को पर्जिंग कहते हैं। जो अनवांटेड पार्ट्स होते हैं उनको यहाँ पर ख़त्म कर दिया जाता है, जो कि इनब्रीडिंग के जरिए यहाँ पर निकल करके आए। लेकिन जैसे ही हमें ये चीज़ दिखाई दी कि हाँ ये तो बहुत घातक साबित हो गई, कुछ जो म्यूटेशंस हैं या स्प्रिंग्स हैं वो आपको नज़र आएगा कि इल हो रही हैं, कुछ की डेथ यहाँ पर हो रही है, तब आप लेकर के आए जेनेटिक रेस्क्यूरर। जेनेटिक रेस्क्यूरर इस पूरी कम्युनिटी में से नहीं होगा, ये बाहर से आएगा, ये किसी और पॉपुलेशन से हम इसको यहाँ पर इंट्रोड्यूस करेंगे और ये आकर के यहाँ पर जब मेटिंग की प्रोसेस यहाँ पर करेंगे तब जो अगली म्यूटेशन यहाँ पर होंगे उनको कहा जाएगा हेल्दी बेसिकली यहाँ पर होंगे, ओके। जब आपने क्रॉस ब्रीडिंग यहाँ पर कराई है उसकी बात मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। अब इन ब्रीडिंग खत्म हो गई है क्योंकि आप आउटर साइड से एक जेनेटिक रेस्क्यूरर लेकर के आए हो, एक ऐसा जो शख्स बेसिकली है जो कि उस कम्युनिटी का नहीं था उसको लेकर के आए हैं, तो this process इसको कहा जाता है जेनेटिक रेस्क्यूरर, ओके।
तो ये आएगा। तो पर्जिंग यहाँ पर हुई। ओके, पर्जिंग के बाद अगर आप यहाँ पर देखें तो म्यूटेशंस डैमेजिंग ज़्यादा होने शुरू हो जाते हैं, लेकिन अगर हम इसको ख़त्म करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक जेनेटिकली डिस्टिंक्ट इंडिविजुअल की ज़रूरत यहाँ पर पड़ेगी, उसको इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। उस इंडिविजुअल को कहेंगे जेनेटिक रेस्क्यूरर और इस प्रोसेस को यहाँ पर कहा जाता है जेनेटिक रेस्क्यू। ओके, तो इस तरीके से हम उस पॉपुलेशन को बचाएंगे और आने वाली जो स्पीसीज हैं, म्यूटेशंस हैं, वो हेल्दी यहाँ पर होंगे। सिंपल प्रोसेस है, ज़्यादा नहीं इसमें घुसना था। ओके, तो ये चीज़ें नज़र आती हैं। इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें तो this affect the population's ability to overcome genetic drift. Genetic drift की अगर हम बात करें बेसिकली तो ये एक अपने आप में टर्म निकल करके आती है। पूछा भी जा सकता है कि जेनेटिक ड्रिफ्ट के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी टर्म जो है वो यहाँ पर सही है। ओके, तो genetic drift is a chance process whereby alleles are lost from the genetic pool. Alleles जो है वो बेसिकली जेनेटिक म्यूटेशन होते हैं जो एक जीन्स के अंदर में यहाँ पर अलग-अलग तरीके के होते हैं। ओके, तो ये चीज़ें नज़र आएंगी। तो ये जो है वो लोस्ट हो जाते हैं जेनेटिक पूल से when the effective population small size is small. तो ये वही है आपका सेम चीज़ें नज़र आती हैं कि जैसे ही पॉपुलेशन का साइज जो है वो स्मॉल होता है या पॉपुलेशन एक पर्टिकुलर एरिया में सुकड़ करके रह जाती है, इनब्रीडिंग शुरू होती है, तो जेनेटिक जो पूल है उसके अंदर से एलेल्स, इनको यहाँ पर कहा जाता है। ओके, एलेल्स मतलब बेसिकली जो जेनेटिक, अ, वेरिएशन होने चाहिए थे, स्पेशली जेनेटिक वेरिएंट आपके जीन के अंदर होने चाहिए थे, वो धीरे धीरे खत्म होने लगते हैं, जिसकी वजह से जेनेटिक ड्रिफ्ट जो है वो शुरू हो जाता है। और इस जेनेटिक ड्रिफ्ट से अगर आपको ख़त्म करना है तो आपको जो, अ, बेसिकली ज़रूरत पड़ेगी किसकी, that is called genetic rescuer की। ओके, तो ये कुछ चीज़ें नज़र आती हैं। देखो रणथंबोर में ये सब काम हुआ तो इसकी वजह से न्यूज़ में आई, तो आपको पता होना चाहिए। जस्ट ओवरव्यू आपको ध्यान में रखना है। ये कहीं नहीं पब्लिश होती हैं, इधर उधर कोई न्यूज़ नहीं आती है, सिर्फ यहीं पर ही आती है। तो इस लॉस को ख़त्म करने के लिए जेनेटिक ड्रिफ्ट ना हो, आपको नए जो एलेल्स हैं उनको यहाँ पर जनरेट करना पड़ेगा म्यूटेशन के थ्रू। और ये जो कैसे जनरेट हुए ये हमने आपको दिखाया कि आपको जेनेटिक रेस्क्यूरर लाना पड़ा जिसने कि मेटिंग की प्रोसेस की, और उसके बाद जो है वो नए जो वेरिएंट हैं वो यहाँ पर क्रिएट हुए, जीन एक तरीके से रिवाइव यहाँ पर हुआ और उसके अंदर वेरिएशंस आने शुरू हुए। तो ये चीज़ें यहाँ पर नज़र आएंगी। तो ये, अ, थोड़ा सा यहाँ पर जो है वो पॉइंट्स को ध्यान में रखो कि किस तरीके से काम यहाँ पर हो रहा है। और इसके बाद अगर हम देखें तो, अ, ये थोड़े थोड़े से पॉइंट जो हैं वो आपको पता होने चाहिए, बस इतना आप यहाँ पर जो है वो ध्यान में रखोगे। इसके बाद भी कुछ चीज़ें यहाँ पर हैं, आ, लिखा हुआ है इंट्रोड्यूस न्यू जीन्स, ये भी हम आपको बता चुके हैं। तो अगर आपको इनब्रीडिंग को रिड्यूस करना है या उसके एडवर्स इम्पैक्ट लाइक मैंने बताया जैसे कि इनब्रीडिंग डिप्रेशन, जेनेटिक रेस्क्यू एक सॉल्यूशन यहाँ पर हो सकता है। तो अगर आपको डिप्रेशन को ख़त्म करना है तो जेनेटिक रेस्क्यू उसका मदद आपको यहाँ पर लेनी पड़ेगी। इसमें जो है वो हम जीन्स की मूवमेंट करते हैं और बैड जो एलेल्स हैं उनको ख़त्म करते हैं और जिसकी मदद से नए जो वेरिएंट्स हैं उनको इम्प्रूव किया जाता है, कैप्टिव या वाइल्ड पॉपुलेशन को मैनेज किया जाता है और ये सब काम यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, लेकिन पता होना चाहिए, डिटेल में भी जाने की ज़रूरत है बेसिकली। ओके, तो रणथंभौर के अंदर ये सब चीज़ें नज़र आईं और इसमें ये आपको दिखेगा कि अ, अगर हम देखें तो by releasing captive breed individual we can reduce the amount of genetic drift. Genetic drift is not good, कम से कम इतना तो यहाँ पर याद रखो। Okay, genetic drift is not good. Genetic drift किसके कारण होता है? क्योंकि आपके जो बेसिकली डीएनए है उसके अंदर variants that is called alleles ये कम हो जाते हैं। ओके, तो जिसके कारण जेनेटिक ड्रिफ्ट होता है, और इस जेनेटिक ड्रिफ्ट बिल्कुल भी सही नहीं है, इसको आपको ख़त्म करना पड़ेगा, जिसके लिए आपको जेनेटिक रेस्क्यूरर की ज़रूरत पड़ेगी। ओके, या इनब्रीडिंग है वो भी बिल्कुल सही नहीं है, तो वो भी करना पड़ेगा। ओके, तो आईयूसीएन की लिस्ट को अगर और ज़्यादा नहीं बढ़ाना है तो ये सब काम लेने पड़ेंगे, वरना स्पीसीज जो है वो एक्सटिंक्ट यहाँ पर हो जाएगी। अब यहाँ जेनेटिक रेस्क्यूरर आप ले आए, लेकिन जेनेटिक रेस्क्यूरर लाना भी कोई आसान काम नहीं है, ये भी रिस्की प्रोसेस है। ओके, क्योंकि अगर ये, अ, मान लो आपने इंट्रोड्यूस किया तो इंट्रोड्यूस करने के बाद हार्मफुल म्यूटेशन या जेनेटिक वेरिएंट्स भी देखने के लिए मिल सकते हैं, और हो सकता है कि स्पीसीज सर्वाइव ना कर पाए। ओके, स्पीसीज वेल अडेप्ट यहाँ पर ना कर पाए, तो रेस्क्यूरर जो है उसको भी केयरफुली चूज करना है। ओके, और ये चीज़ भी आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। तो ये सब थोड़े थोड़े से पॉइंट जो हैं वो यहाँ पर ध्यान में रखो। तो इकोलॉजी है या फिर लैंडस्केप कॉरिडोर है, उनको बचाने के लिए ये एक अच्छा सॉल्यूशन यहाँ पर निकल करके आता है। उसके बाद बात करते हैं ग्रेट डाइंग 2.0 की, जो मेन आर्टिकल है, हमारा फोकस आर्टिकल है, उसकी बात करते हैं। जेनेटिक, अ, अ, सॉरी, जेनेटिक पर ही अटके पड़े हैं अभी। अ, यहाँ पर बात हो रही है ग्रेट डाइंग 2.0 की। क्लाइमेट चेंज के कारण ओशियन जो हैं वो लगातार वार्म यहाँ पर हो रहे हैं। ओशियन का वार्म होना बिल्कुल भी सही नहीं है। सिर्फ वार्मिंग ही नहीं, ओशियन के अंदर और भी प्रॉब्लम्स यहाँ पर आ रही हैं। जैसे अगर हम देखें तो ओशियन एसिडिफिकेशन यहाँ पर बढ़ रहा है। ओशियन एसिडिफिकेशन के साथ साथ अगर हम देखें तो, अ, यूट्रोफिकेशन की प्रॉब्लम है, या फिर प्लास्टिक वेस्ट की प्रॉब्लम है, वो भी यहाँ पर बढ़ रही है। ओके, इसके अलावा ऑयल स्पिल्स भी यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं। ओके, वो, वो भी सब ओशियन को यहाँ पर हर्ट करते हैं। तो ये कुछ रीज़न है जिसकी वजह से ओशियंस पूरी तरीके से ख़त्म हो सकते हैं, वहाँ से ऑक्सीजन के लेवल्स कम हो सकते हैं, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड बढ़ सकती है बहुत ज़्यादा। ओके, तो ऐसी अगर सिचुएशन आएगी तो ओशन ख़त्म होने शुरू हो जाएंगे और उस प्रोसेस को कहा जाएगा great dying. Okay, great dying पहले भी हो चुकी है एक बार, तो ये जो नई वाली होगी अब वर्तमान की सिचुएशन को देखते हुए वो होगी ग्रेट डाइंग 2.0 या 2.0। तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। लगभग 15 स्लाइड हैं यहाँ पर जो कि आपको पता होनी चाहिए इसके बारे में। तो देखो क्या-क्या चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर दी गई हैं। बेसिकली अगर हम देखें तो, अ, अ, कुछ समय पहले 250 मिलियन ईयर्स है वो पर्मियन एरा यहाँ पर चलती थी। पर्मियन एरा के अंदर, अ, एक ऐसा टाइम आया जब डायनासोर, अ, अ, रूल करते थे, उससे पहले का समय यहाँ पर यह है पर्मियन एरा। वहाँ पर ओशियंस जो हैं वो आज के समय से 10 डिग्री सेंटीग्रेड ज़्यादा वार्म यहाँ पर हो गए थे। इसके अलावा जो ऑक्सीजन के लेवल्स हैं वो भी 80% तक यहाँ पर कम हो गए थे। इसके अलावा सुपर जो, अ, कॉन्टिनेंट यहाँ पर है पेंजिया, वो भी यहाँ पर जो है वो बनना शुरू हुआ। The massive Panthalassa ocean भी यहाँ पर आना जो है वो शुरू हुआ, जिसने पूरी की पूरी अर्थ को यहाँ पर कवर कर लिया। नई कोरल स्पीसीज, स्पॉन्जेज आने यहाँ पर शुरू हुए।
और उनके आने के साथ साथ रेप्टाइल्स वगैरह भी जो हैं, शार्क वगैरह हैं या फिर बोनिश फिश हैं, ये सब पर्मियन एरा के अंदर जो है वो चीज़ें आनी शुरू हुई। इस पूरे पैसेज में ये लिखा हुआ था जो मैंने आपको यहाँ पर बताया। इसी के साथ साथ जैसे जैसे ये एरा ख़त्म होती चली गई, पर्मियन एरा, एक आपको नज़र आएगा कि present day central Siberian region के अंदर भारी मात्रा में वॉल्केनिक इरप्शन हुए। वोल्केनिक इरप्शन होने के कारण वातावरण में ग्रीन हाउस गैसेज भारी मात्रा में चली गई। ग्रीन हाउस गैसेज के कारण अनकंट्रोल्ड तरीके से क्लाइमेट चेंज यहाँ पर होना शुरू हो गया, वो ट्रिगर हुआ जिससे कि डेथ होनी शुरू हो गई बहुत सारी लाइफ फॉर्म्स की। जैसे लगभग 96 परसेंट के करीब मैराइन स्पीसीज़ ख़त्म हो गई, 70 परसेंट के करीब जो लैंड स्पीसीज़ हैं वो यहाँ पर ख़त्म हो गई। इस प्रोसेस को कहा गया ग्रेट डाइंग। ओके, तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। द सेम प्रोसेस हमें आज देखने के लिए मिल रही है, अभी उतनी तेज़ नहीं है, लेकिन अगर हम ये सब काम करते रहे तो ये तेज़ होगी। क्लाइमेट चेंज जो इस समय पर हो रहा है, वो जैसा कि पर्मियन एरा के एंड में भी हुआ था, ये ये सब प्रोसेस के कारण आप देख सकते हो। ओके, तो वो सेम चीज़ आपको यहाँ पर आज भी देखने के लिए मिल रही है, that is unfolding now. Okay, तो ये चीज़ें आपको आज भी जो है वो सेम देखने के लिए मिल रही हैं और इसकी वजह से ग्रेट डाइंग देखने के लिए होगी। तो जैसी क्लाइमेटिक कंडीशन 250 मिलियन ईयर्स एगो पहले थी, वैसी कंडीशन आज मिल रही है। और क्यों हम इस बात को कह पा रहे हैं, क्योंकि हमने इसके ऊपर कई सारे मॉडल्स तैयार किए हैं जिनको eco psychological, eco eco physiological model जो है वो यहाँ पर कहा जाता है। ओके, तो इन मॉडल्स के बेस पर जो है वो हमने इस चीज़ को पता लगाया है कि जो सरफेस टेम्परेचर है वो भी यहाँ पर बढ़ रहा है, जो डीप वाटर टेम्परेचर है वो भी यहाँ पर बढ़ रहा है, और कुछ जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं वो इस चीज़ को और ज़्यादा प्रभावित यहाँ पर कर रही हैं। ओके, तो ये जो है वो चीज़ें नज़र आएंगी। आप यहाँ पर देखोगे तो ओशियन का कुछ जो है वो रोल बताने की कोशिश यहाँ पर जो है वो की गई है। लाइफ जो है वो पर्मियन एक्सटिंक्शन के बाद से अगर हम देखें तो उभरनी शुरू हुई। ओशियन जो है वो प्लेनेट का लार्जेस्ट सोर्स भी कंस्टिट्यूट करते हैं। बेसिकली मैं इसको पूरा यहाँ पर आपको बता देता हूँ, ओशियन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इस इमेज को गौर से यहाँ पर देखोगे तो आपको यहाँ पर नज़र आएगा कि 90 percent of the excess heat जो कि जनरेट की जाती है ग्रीन हाउस गैसेस के द्वारा, वो ओशन एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो हमारी जो हीट एब्जॉर्बेशन में मदद यहाँ पर करते हैं। इसी तरीके से अगर हम देखें तो जितनी भी ऑक्सीजन पूरी दुनिया में मौजूद है उसकी 50 से 80 परसेंट ऑक्सीजन ओशियंस के द्वारा जो है वो प्रोड्यूस यहाँ पर की जाती है। इसके अलावा जितने भी ग्रीन हाउस गैस के इमिशन होते हैं वो लगभग 30 परसेंट ओशियन के द्वारा एब्जॉर्ब भी किए जाते हैं। इसके अलावा जो सी फ्लोर है सिर्फ 20 परसेंट ही एक्सट्रैक्ट यहाँ पर किया गया है, मतलब सी फ्लोर मैपिंग सिर्फ 20 परसेंट यहाँ पर की गई है। 91 परसेंट जो ओशन की स्पीसीज़ हैं वो अभी भी क्लासीफाइड नहीं हो पाई हैं। और इसके अलावा आपको नज़र आएगा कि और भी जो फ़ायदे हैं वो आपको ओशन के ज़रिए देखने के लिए मिलते हैं। लेकिन इसी के साथ साथ कुछ प्रॉब्लम्स भी यहाँ पर निकल कर के आती हैं। जैसे अगर हम देखें तो आर्कटिक सी आइस जो है उसका कवर तेरह परसेंट तक यहाँ पर ख़त्म हो गया है। इसी तरीके से आपको नज़र आएगा कि 50 परसेंट इंक्रीज़ हुआ है मैराइन हीट वेव्स के अंदर इन द पास्ट डिकेड. इसी तरीके से 14 परसेंट कोरल रीफ जो है वो लॉस्ट हो चुकी हैं। इसी तरीके से आपको नज़र में आएगा कि जो Two thirty five two thirty five zettajoules ऊर्जा जो है वो यहाँ पर हीट जो है वो एब्जॉर्ब की गई है। हीट एब्जॉर्ब यहाँ पर जो की गई है ओशन के द्वारा वो भी सही नहीं है, उससे मैराइन ऑर्गेनिजम्स को काफ़ी नुकसान यहाँ पर होता है। ऑक्सी ओशन में जो एसिडिफिकेशन के लेवल हैं वो तीस परसेंट यहाँ पर जो है वो बढ़ गए हैं, ये भी एक भारी प्रॉब्लम यहाँ पर नज़र आती है। उसके अलावा आपको यहाँ पर नज़र में आएगा कि ये सारी जो चीज़ें हैं ये कुछ नुकसान भी कर रही हैं। इन चीज़ों को हम देखेंगे अभी डिटेल में यहाँ पर देखते हुए चलते हैं। और ओशन के सारे फ़ायदे हैं, कितने सारे फ़ायदे यहाँ पर नज़र आए। उसके बाद क्लाइमेट चेंज अपनी मार को यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं छोड़ रहा है। But how climate change would impact and is already impacting the ocean usually dry long and uncertain reaction. This is because we have never explored the ocean enough to know the impact with certainty. तो क्लाइमेट चेंज के भारी इम्पैक्ट यहाँ पर हैं, लेकिन हम जान नहीं पा रहे हैं कि कितना इम्पैक्ट पड़ेगा या किस तरीके से पड़ेगा। उसके पीछे के रीज़न यही हैं, कुछ दो तीन रीज़न आपको पता होने चाहिए। ओके, रीज़न ये है कि हमने जो ओशन को उतना ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं किया जितना कि हमें पता होना चाहिए था कि उसका क्या इम्पैक्ट होगा क्लाइमेट चेंज का। एवरेज डेप्थ होती है ओशन की सैंतीस सौ मीटर के करीब, और लगभग अभी तक अगर हम देखें तो हम सी फ्लोर के 80 परसेंट एरिया को मैप भी नहीं कर पाए हैं। The exact number of species हमें पता नहीं कितनी है, 91% ऑफ स्पीसीज़ वो अभी तक क्लासीफाई नहीं की गई हैं। और अगर हम यहाँ पर देखें तो सूरज, चंद्रमा और ये मंगल के बारे में हम ज़्यादा जानते हैं compare to the sea surface. Sea surface के बारे में हम ज़्यादा नहीं जानते, मून मार्स के बारे में हम ज़्यादा यहाँ पर जानते हैं। तो ये चीज़ें निकल के आती हैं कि ओशन के बारे में हम ज़्यादा नहीं जानते, लेकिन उस पर जो क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रहा है। लेकिन हम पूरे सर्टेन तरीके से ये ज़रूर जानते हैं कि ocean modulate the global climate and control the planetary temperature. हम ओशन का रोल ज़रूर जानते हैं, हम जानते हैं कि ओशन कैसे ग्लोबल क्लाइमेट को कंट्रोल करता है, उसको मॉनिटर करता है, उसको रेगुलेट करता है, प्लेनेटरी टेम्परेचर को कंट्रोल करता है, और कैसे ये rain, storm, cyclone, flood, droughts वगैरह के इवेंट्स ओशन के द्वारा रेगुलेट होते हैं। Human live human lives are intimately tied to the ocean. Humans भी जो है वो ओशन से जुड़े हुए हैं। आप देख सकते हो कि जितनी ओशन प्रोड्यूस हो, ऑक्सीजन प्रोड्यूस होती है उसकी 50 से 80 परसेंट ऑक्सीजन जो है वो आपकी ओशन से निकल करके आती है। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर हैं। ओके, और साल्ट वाटर बॉडीज़ जो हैं वो लगभग तीन बिलियन लोगों को लाइवलीहुड सपोर्ट भी प्रोवाइड कराती हैं। ऑल्सो ओशन करंट जो हैं वो एक इसेंशियल रोल प्ले करती हैं, जिससे कि वाटर का मूवमेंट होता है। वाटर का मूवमेंट होता है तो ओशन करंट क्या करती हैं, वो आपका जो पोल्स है वहाँ से कोल्ड वाटर को वार्म वाटर यानी ट्रॉपिकल एरियाज़ में लेकर के आती हैं, और जो आपका ट्रॉपिकल वाटर है यानी कि वार्म वाटर उसको पोल्स में यहाँ पर ले जाती हैं। तो जिससे अपवेलिंग की कंडीशन यहाँ पर होती है। अपवेलिंग की कंडीशन स्पेशली अगर आप देखें तो साउथ अमेरिका के अंदर में यहाँ पेरू के कोस्ट पर मिल जाएगी। ऐसे ही आपको ऊपर जो यूरोपियन कोस्ट है वहाँ पर भी देखने के लिए मिल जाएगी। इस सबसे जो है वो अपवेलिंग की कंडीशन से जो डीप वाटर में न्यूट्रिएंट रिच प्रोडक्ट्स होते हैं वो सब ऊपर आने लगते हैं, that is called vertical movement of water. उसकी वजह से जो कोल्ड वाटर है या फिर न्यूट्रिएंट रिच वाटर है वो ओशन की डेप्थ से ऊपर आने लगता है और फिशरीज को सपोर्ट यहाँ पर करता है। और पेरू की जितनी भी इकोनॉमी है, कंट्री पेरू है ना, वो उसकी जितनी भी इकोनॉमी है वो इसी प्रोसेस के ऊपर यहाँ पर चलती है। ओके, ये सब आपने पढ़ा होगा, ठीक है, अल नीनो ला नीना के अंदर ये चीज़ें पढ़ाई जाती है। अब इसके पीछे कुछ और रीज़न भी बताए गए हैं कि क्यों जो ग्रेट डाइंग 2.0 देखने के लिए मिलेगी। पहला रीज़न है इन हॉट वाटर्स, पानी जो है वो बहुत तेज़ी से गर्म हो रहा है, स्पेशली ओशन जो है वो तेज़ी से गर्म हो रहा है। ओशन के गर्म होने को हम कहेंगे the global sea surface temperature is increasing. तो ये टर्म आपको इस्तेमाल करनी है। ओके, ओशन वार्मिंग ये सब तो लिखते हो, ठीक है, तो ये टर्म आपको याद रखनी है कि ग्लोबल सी सरफेस टेम्परेचर जो है वो क्या होता है। तो इन हॉट वाटर्स लिखा हुआ है, soaking up more heat than ever before. Ocean जो है वो काफ़ी ज़्यादा हीट को यहाँ पर एब्जॉर्ब कर रहे हैं पिछली तुलना में, जिसकी वजह से हम एक कैटास्ट्रोफिक फ्यूचर की तरफ यहाँ पर जा रहे हैं। ओशियन जो है उनकी कैरिंग कैपेसिटी जो है वो ज़्यादा होती है और वो अपना कार्बन को भी एब्जॉर्ब कर रहे हैं, हीट सिंक के रूप में भी वर्क करते हैं, ह्यूमन को बचाए रखते हैं इन सब चीज़ों से। लेकिन अभी देखने के लिए मिला है कि जो इनका सी सरफेस टेम्परेचर है वो पिछले 140 सालों में एक डिग्री सेंटीग्रेड से भी ऊपर यहाँ पर बढ़ गया है, जिससे जो आपके लाइफ है ओशन के अंदर वो पूरी तरीके से चेंज यहाँ पर हो रही है, मतलब उस पर भी निगेटिव इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ रहे हैं। ओशन टेम्परेचर में चेंजेस होंगे तो जो क्लाइमेट पैटर्न है वो अल्टर होंगे, जिसकी वजह से अराउंड द वर्ल्ड सिचुएशंस ख़राब हो जाएंगी। ओशियन हीट कंटेंट एक रिकॉर्ड हाई पर पहुंच गया 2021 में, जब अपर 2000 मीटर ओशन जो है उसने 235 जेटा जूल हीट को यहाँ पर एब्जॉर्ब किया। ये मैं बता चुका हूँ कि इतनी ज़्यादा हीट यहाँ पर एब्जॉर्ब की गई, इतनी ज़्यादा हीट भी एब्जॉर्ब करना वो बिल्कुल भी सही नहीं है। The sum of energy used by the human across the world in a single year is about a half a joule. तो इससे आप देखो कि कितनी ज़्यादा एनर्जी जो है वो यहाँ पर, अ, जो ओशन है उन्होंने यहाँ पर एब्जॉर्ब की है। ओके, तो इसकी वजह से जो ओशन हीट कंटेंट है वो भी रिकॉर्ड हाई पर जो है वो पहुँच गया है। But the most important role जो ओशन का यहाँ पर है वो कार्बन सिंक के रूप में है। लगभग जितनी कार्बन, अ, जनरेट होती है उसका, अ, अ, फोर फिफ्थ जो है वो ग्लोबल कार्बन साइकिल आपकी ओशन के द्वारा सर्कुलेट यहाँ पर की जाती है। फिफ्थ असेसमेंट रिपोर्ट के हिसाब से देखें 2014 की, तो ओशन लगभग 90% से ज़्यादा, अ, जो, अ, the ocean have absorbed more than 90% of the global warming created by the human since 1970। तो 90% से ज़्यादा इसको एब्जॉर्ब कर चुके हैं। To make sense of this, with, without the ocean the global average temperature जो है वो जंप हो गया है लगभग 56 डिग्री सेंटीग्रेड से।
ओके, तो ये अगर हर साल का इस तरीके का डाटा मापा जाए तो ये सिचुएशन नज़र आएगी। आपको जस्ट याद रखना है कि हाँ भाई जो सी सरफेस टेम्परेचर है वो इंक्रीज़ हो रहा है, ओशियन के अंदर हीट कंटेंट भी यहाँ पर लगातार इंक्रीज़ हो रहा है। अरेबियन सी है जो कि इतना ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए था, वो काफ़ी गर्म दिख रहा है। ओके, जो कि इंडियन ओशन की तुलना में 28 डिग्री कूलर होना चाहिए था, लेकिन रैपिडली वार्म यहाँ पर हो रहा है, जिसकी वजह से अरेबियन सी में भी साइक्लोन जो हैं वो क्रिएट हो रहे हैं, क्योंकि साइक्लोन के लिए एक प्री कंडीशन है कि टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा होना चाहिए, यानी लो प्रेशर क्रिएट होना चाहिए। तो ये प्रॉब्लम्स यहाँ पर साफ साफ नज़र आती हैं। इसी तरीके के जो पॉइंट्स हैं वो यहाँ पर आपको ध्यान में रखने हैं। लिखा हुआ है दूसरा पॉइंट, जैसा एक तो मैंने आपको एसएसटी के बारे में बताया, ओके, सी सरफेस टेम्परेचर के बारे में। दूसरा जो क्लाइमेट चेंज है वो भी ओशन की डाइंग का एक कारण यहाँ पर बनता चला जा रहा है। ओके, तो 2018 में अलग-अलग तरीके की स्टडीज़ यहाँ पर हुई, उन्होंने क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट को यहाँ पर मॉनिटर किया कि ओशन पर इनका क्या इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ता है। ये जितने भी मॉडल्स थे इन सबको अर्थ सिस्टम मॉडल के रूप में जाना जाता है बेसिकली, और ये सब जो हैं वो ओशन पर क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट को मापने के लिए ये सब चीज़ें निकल करके आई। इन्होंने यहाँ पर फाउंड किया, what they found was alarming. इन्होंने कहा कि if emission जो है इस तरीके से कंटिन्यू रहे और टेम्परेचर जो है वो स-, अ, आप देखो लगभग 5 डिग्री के करीब यहाँ पर पहुँच जाएगा by the end of century. Okay, लगभग 2100 तक जो है टेम्परेचर 5 डिग्री सेंटीग्रेड तक यहाँ पर पहुँच जाएगा, और इससे जो आपकी, अ, 2300 तक लगभग 40% जो, अ, बेसिकली मेराइन, अ, जेनेरा है, ओके, वहाँ पर जो बेसिकली, अ, या फिर आपके कोरल्स हैं, ओके, तो मेराइन जो इकोसिस्टम है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा। वहाँ पर फ्लोरा और फोना 40% तक कम यहाँ पर हो सकती है, और दो हज़ार, अ, मतलब इक्कीस सौ तक, सन 2100 तक 8% तक ख़त्म यहाँ पर हो सकती है। तो अलग-अलग स्टडी हैं, सारी स्टडीज़ आपको याद नहीं रखनी, बट समझो कि हाँ ये चीज़ें भी यहाँ पर ज़रूरी हो जाती हैं। तो, तो ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर जो है in the current anthropocene era, presently anthropocene era चल रही है अगर आपको पता हो तो, ओके, अनऑफिशियली इसका नाम एंथ्रोपोसीन रखा गया है। 1.1 डिग्री सेंटीग्रेड तक यहाँ पर प्री इंडस्ट्रियल लेवल का टेम्परेचर बढ़ चुका है और उम्मीद है कि, अ, 5 डिग्री तक यहाँ पर बढ़ जाएगा सन 2100 तक। ओके, तो लिखा हुआ है जैसा कि ये रहा। ओके, <clears throat> तो ये चीज़ें निकल करके आती हैं। अब ओशियन यहाँ पर लगातार वार्म हो रहा है, तो जिसकी वजह से जो वाटर मूवमेंट है वो भी इम्पेयर हो रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जो ऑक्सीजन है, देखो ऑक्सीजन का जो है ओशियन और एटमॉस्फेयर के बीच में एक्सचेंज होता रहता है, एक्सचेंज यहाँ पर होता है, जिसको कहते हैं ocean atmospheric oxygen exchange. Okay, तो वो जो एक्सचेंज है वो पुअर हो जाता है, okay, between the surface water and the deeper water also. अच्छा, तो ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए कि अगर ये एटमॉस्फेयर है, ये सरफेस है ओशन का, और ये डीप ओशन यहाँ पर जो है वो निकल करके आता है, तो तीनों जगहों पर किसी ना किसी तरीके से ऑक्सीजन का ट्रांसफर यहाँ पर होता रहता है, डीपर वाटर में भी। This result in oxygen minimum zone, जहाँ पर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है उनको ऑक्सीजन मिनिमम जोन कहा जाता है, ओ एम जेड कहते हैं, या उनको डेड जोन कहा जाता है ओशन के, जो कि वहाँ पर किसी भी तरीके की लाइफ फॉर्म नहीं हो सकती। आइडल ऑक्सीजन के लेवल भी दिए गए हैं, लगभग 7 से 8 मिलीग्राम पर लीटर होने चाहिए। मेराइन ऑर्गेनिज्म को रहने के लिए लगभग अगर आप देखो जब ऑक्सीजन के लेवल चार मिलीग्राम पर लीटर कम हो जाते हैं तब भी ये मेराइन ऑर्गेनिज्म जो है वो रह सकते हैं। ओके, तो ये सब चीज़ें निकल करके आती हैं। Region with low oxygen concentration below two milligram per litre वो जो है उनको कहा जाता है लो ऑक्सीजन जोन। तो ये भी कुछ पॉइंट्स निकल के आते हैं, वैसे UPSC पूछता नहीं लेकिन PCS वगैरह में जरूर से पूछे जाएंगे कि जो लो ऑक्सीजन जोन है उसमें ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन कितना होता है, तो टू मिलीग्राम पर लीटर के हिसाब से यहाँ पर होता है। अगर हम कुछ एग्जाम्पल्स की बात करें, लाइक कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं जैसे कि आपके आ जाते हैं माइस्टोफाइड है, जैसे कि लेटर्न फिश। ओके, तो ये जो है बेसिकली एक जो लेंटर्न फिश है इसके अंदर लाइट इमिटिंग ऑर्गन्स यहाँ पर होते हैं और लाइट इमिटिंग ऑर्गन्स होने की वजह से ये लो ऑक्सीजन जोन में रहने के लिए सर्वाइव यहाँ पर कर पाती है। It, it has forced most marine organisms that breathe oxygen to set up the bases elsewhere. तो जो लो ऑक्सीजन जोन है इसने तो अडेप्ट कर लिया लैंटर्न फिश ने, लेकिन बाकी के जो ऑर्गेनिज्म हैं उनको तो कहीं और पर ही यहाँ पर रहना पड़ेगा, यानी कि अपने जो बेसिस हैं वो कहीं और क्रिएट करने पड़ेंगे, यानी कि माइग्रेशन वाला जो कंसेप्ट है वो निकल करके आता है। तो ये ट्रबल का कारण यहाँ पर बन जाता है। बैक्टीरिया की बात करें तो बैक्टीरिया ऑक्सीजन को एज अ फ्यूल के रूप में यहाँ पर यूज़ करते हैं, लेकिन अब ऑक्सीजन नहीं है क्योंकि लो ऑक्सीजन जोन या फिर डेड जोन क्रिएट होते चले जा रहे हैं। तो बैक्टीरिया क्या है कि ऑक्सीजन को कंज्यूम ना करके नाइट्रेट और नाइट्राइट को कंज्यूम यहाँ पर कर रहे हैं। Very very important point, okay, very very important. तो ये नाइट्राइट और नाइट्रेट को कंज्यूम यहाँ पर कर रहे हैं और जब ये ऐसा करना शुरू कर देंगे तो इनको डी नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया कहा जाएगा। When their metabolism changes, it can have a big impact on the chemical properties of the ocean. तो जिससे आप देखोगे कि नाइट्रोजन का कंटेंट भी यहाँ पर कम हो जाएगा, डी नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया का रूप में वर्क करना शुरू कर देंगे और जब ये जो है वो आपके बाद में नाइट्रोजन गैस को वातावरण में रिलीज करना शुरू कर देंगे और जब ये वातावरण में जाएगी तो पूरी की पूरी ग्लोबल नाइट्रोजन साइकिल वो चेंज हो जाएगी, क्योंकि एक दो बैक्टीरिया नहीं होगा, पूरा ओशन के बैक्टीरिया इस फिनोमिना को शो कर रहे होंगे। तो ये आपको इतना पॉइंट यहाँ पर ध्यान रखना है कि डेड जोन यहाँ पर अगर क्रिएट होंगे, लो ऑक्सीजन जोन क्रिएट होंगे, तो उसकी वजह से नाइट्रोजन गैस की जो साइकिल है उस पर भी इंपैक्ट पड़ेगा, ग्लोबल नाइट्रोजन साइकिल पर भी इंपैक्ट पड़ेगा। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। इसके अलावा अगर हम देखें तो ओशियन से जो ऑक्सीजन है वो तो लॉस यहाँ पर हो ही रही है। इसके अलावा ओशियन जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड को सोकअप भी कर रहे हैं, उसको एब्जॉर्ब भी कर रहे हैं। जब ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड ओशन के अंदर जाती है तो ये आपका फिनोमीना ओशन एसिडिफिकेशन के रूप में बन जाता है। एक हद तक सिंक का वर्क करना सही है, लेकिन उसके बावजूद अगर ज़्यादा मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड जाने लगी तो एच टू ओ यानी कि वाटर से रिएक्ट करके ऑक्सीजन जो है वो एसिड जो है यहाँ पर बनाती है, जिससे ओशियन वाटर एसिड होने लगता है। ये टर्म 2003 में निकल करके आई जब रिसर्चर्स ने कोरल रीफ या अदर ऑर्गेनिज्म के स्केलेटन जो हैं उनको पिघलते हुए देखा, उनको गलते हुए यहाँ पर देखा। मतलब क्या है, ये एसिड बनेगा और एसिड में आप देखोगे कि जितने भी कोरल रीफ हैं या स्केलेटन है जो कैल्शियम कार्बोनेट के बने हुए होते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट बेसिकली जो है वो घुल जाता है। ओके, कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो बेसिकली अगर आप देखोगे तो एसिड के अंदर घुल जाता है और जब ओशन एसिड होने लगेगा तो जितने भी तत्व वहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट के बने हुए हैं वो सारे के सारे तत्व घुलने शुरू हो जाएंगे और वो ख़त्म होने शुरू हो जाएंगे। कुल मिला के आपको ये पॉइंट ध्यान रखना है कि ओशन एसिडिफिकेशन के कारण कैल्शियम कोरोड होता है, जिसकी वजह से ओयस्टर हो या क्रैब्स हो उनकी जो शेल है वो थिन हो जाती है। शेल थिन होने के कारण जो है वो डाई होना शुरू हो जाते हैं, वो बाहरी वातावरण से एक्सपोज हो सकते हैं क्योंकि शेल उनको प्रोटेक्ट रखने का काम करती है। ये सारी स्टडीज़ जो हैं वो ocean acidification from knowledge to action नाम के जर्नल में प्रकाशित यहाँ पर हुई। इसके अलावा आईपीसीसी ने भी एक रिपोर्ट रिलीज़ की जिसका नाम है climate change 2022 impact adaptation and vulnerability. इन्होंने यहाँ पर यह बताया कि जो आपकी स्पीसीज़ हैं वो बेसिकली देखो ये आपका ट्रॉपिकल एरियाज़ हैं, ओके, ये आपके पोल्स हैं। पोल्स में सिंपल सी बात है टेम्परेचर ठंडा होगा, पानी ठंडा होगा, कूलर वाटर होगा और यहाँ पर लगातार जो है वो गर्म वाटर देखने के लिए मिलेगा ट्रॉपिकल एरियाज़ के अंदर। तो इन्होंने ये बताया इस रिपोर्ट के अंदर कि जो स्पीसीज़ हैं वो इस वार्म वाटर से कोल्ड वाटर की तरफ को माइग्रेट कर रही हैं और ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। तो ये माइग्रेशन का पैटर्न यहाँ पर नज़र आ रहा है। जैसे अगर हम एग्जाम्पल लें नॉर्थ अटलांटिक राइट व्हेल का, तो ये भी और ज़्यादा यहाँ पर आपकी नॉर्थ वर्ड शिफ्ट होने लगी है क्योंकि वाटर वार्म हो रहा है और फूड अवेलेबिलिटी भी ख़त्म यहाँ पर होती चली जा रही है। तो ये दो पॉइंट्स आपको यहाँ पर ध्यान में रखने हैं कि स्पीसीज जो हैं वो ऑलरेडी ट्रैवल कर रही हैं पोल वर्ड। तो पोल वर्ड शिफ्ट देखने के लिए मिलेगा। याद रखना कि क्लाइमेट चेंज के कारण स्पीसीज का पोल वर्ड शिफ्ट देखने के लिए मिलता है। That is called पोल की तरफ जा रहे हैं ना, तीर का निशान पोल की तरफ को है, तो this is called poleward shift. Okay, pole W A R D, poleward shift यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। और एक डिकेड में लगभग 59 किलोमीटर तक का रेट यहाँ पर मिलता है। ये याद नहीं रखना है, लेकिन याद ये रखना है कि क्लाइमेट चेंज के कारण स्पीसीज का पोल वाइड जो शिफ्ट है, पोल वार्ड शिफ्ट है, वो यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ओशियन बायोडाइवर्सिटी, उस पर भी इफेक्ट यहाँ पर पड़ेगा। ओशियन के अंदर काफ़ी आपको पता है कि चीज़ें यहाँ पर पाई जाती हैं। और इस पूरे की पूरी स्लाइड के अंदर ओशियन को डिवाइड किया गया है, ओशियन जोन्स के बारे में बताया गया है। बेसिकली ओशियन जोन्स की बात करें तो डेप्थ के बेस पर जो ओशियन है उनको कई सारे जोन्स में बांटा गया है। लाइक इनको इकोलॉजिकल जोन्स यहाँ पर कहते हैं। अगर हम देखें अपर पोर्शन तो उसको फोर्टिक जोन कहा जाता है। फोर्टिक जोन में सनलाइट रीच करती है, ओके, लगभग दो सौ मीटर तक सूरज की जो लाइट है वो पेनिट्रेट कर पाती है ओशन के अंदर, तो उसको फोर्टिक जोन यहाँ पर कहा जाता है, जिससे फोटोसिंथेसिस यहाँ पर होती है। जितने भी फाइटोप्लैंक्टन होते हैं जो कि माइक्रो एल्गी हैं, वो दुनिया की ऑक्सीजन का 50% यहाँ से प्रोड्यूस करते हैं, क्योंकि सनलाइट की अवेलेबिलिटी उनको यहाँ पर रहती है। और इस तरीके से वो जो है फोटोसिंथेसिस वगैरह करके प्राइमरी प्रोड्यूसर के रूप में वर्क करते हैं in the ocean food chain. उसके बाद जो प्लैंक्टन वगैरह हैं, क्रैब वगैरह हैं, वो इनको कंज्यूम करते हैं और अपना जो काम है वो यहाँ पर चलाते हैं। इसके नीचे फोर्टिक जोन के नीचे अगर हम देखें तो डीप सी स्टार्ट यहाँ पर हो जाता है। It begins with the dimly lit mesopelagic zone. Okay, तो दूसरा जो जोन आता है फोर्टिक जोन के बाद उसको कहते हैं मीजोपेलाइज जोन या फिर इसको ट्वाइलाइट जोन भी कहा जाता है। 200 मीटर से लेकर के 1000 मीटर तक का जितना एरिया ओशन के नीचे है उसको यहाँ पर मीजोपेलाजिक जोन यहाँ पर कहा जाता है। इस डेप्थ पर अगर हम देखें तो बहुत ही कम लाइट जाती है, बल्कि लाइट यहाँ पर जाती नहीं है। डार्क जोन भी आप इसको कह सकते हो, बट फुल्ली डार्क नहीं है, ट्वाइलाइट जोन है, हल्का अंधेरा जो है वो यहाँ पर रहता है। ओके, तो ये चीज़ें हैं। और दुनिया की जितनी भी फिश की डेंसिटी है उसका 90% यहीं पर ही आपको मिलेगा। 1000 मीटर से नीचे का जोन एफोटिक जोन कहा जाता है और ये पूरा का पूरा डार्क वर्ल्ड होता है। यहाँ पर जायंट स्क्विड पाए जाते हैं, एंगलर फिश है या फिर गोब्लिन शार्क है, ये सब यहाँ पर पाई जाती हैं। द एफोटिक जोन उसको भी हम ब्रेक डाउन कर सकते हैं इन द बैथेपेलाजिक जोन या फिर मिड नाइट जोन, और उसके नीचे का जोन एबियस जोन के रूप में जाना जाता है। तो टोटल लगभग 6000 मीटर की डीप तक अगर आप यहाँ पर लोगे तो इस तरीके से यहाँ पर निकल करके चीज़ें आनी शुरू हो जाएंगी। ओके, तो एक बार पूरा क्लियर कर देता हूँ। 0 से लेकर के 200 मीटर तक का जोन उसको कहेंगे आप फोटिक जोन। 200 से लेकर के 1000 मीटर तक का जोन उसको ट्विलाइट जोन यहाँ पर कहा जाता है। दो, अ, अगर आप यहाँ पर देखें तो, अ, अगर मैं इसको स्किप कर दूं एफोटिक जोन को, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि 1000 मीटर से लेकर के 4000 मीटर तक का जोन जो है उसको मिडनाइट जोन कहा जाता है। उसके बाद 4000 मीटर से लेकर के 6000 मीटर तक के जोन को एबिस कहा जाता है और उसके बाद 6000 मीटर से नीचे के जोन को हेडल जोन कहा जाता है। तो ये जो ओशियन जोनेशन इसको कहते हैं, ठीक है, ये टर्म याद रखिएगा, ओशियन जोनेशन जो है वो इस तरीके से डिवाइड होता है, आपको पता होना चाहिए। तो पीपल, अ, जो है बेसिकली लोगों को लगता है कि डीप वाटर की जो बायोडाइवर्सिटी है क्लाइमेट चेंज से बहुत कम इंपैक्ट होगी, क्योंकि नीचे तक क्लाइमेट चेंज के इंपैक्ट नहीं पहुंच पा रहे होंगे। ओके, और सरफेस ओशियन गर्म हो रहा है तो डीपर वाटर तो कूल होगा, वहाँ पर कोई ज़्यादा असर यहाँ पर नहीं पड़ेगा। लेकिन कई सारी स्टडीज़ यहाँ पर हुई और स्टडी के बाद ये पता लगा कि क्लाइमेट वेलोसिटी जो है वो आपकी नज़र आएगी। पहले इस कंसेप्ट को जान लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि ये डीपर वाटर में भी क्लाइमेट चेंज का इंपैक्ट उतना ही नज़र आएगा। ओके, तो क्लाइमेट वेलोसिटी का मतलब यहाँ पर होता है the speed at which biodiversity migrates in response to the climate change. अब आप समझो कि जितनी ज़्यादा क्लाइमेट वेलोसिटी होगी उतनी ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी माइग्रेट देखने के लिए मिलेगी, और माइग्रेशन तो आपको पता है बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। ओके, तो क्योंकि उससे आप देखो कि फूड रिसोर्सेज पर एक तरीके से, अ, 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 लड़ाई होनी शुरू हो जाती है, ओके, वॉर जिसको आप कह सकते हो। ओके, तो आपको जस्ट इतना याद रखना है कि क्लाइमेट वेलोसिटी क्या होती है। क्लाइमेट वेलोसिटी का मतलब यह है कि कितनी तेज़ी से बायोडाइवर्सिटी माइग्रेशन हो रहा है क्लाइमेट चेंज की वजह से। तो हाई क्लाइमेट बायोडाइवर, अ, हाई क्लाइमेट वेलोसिटी का मतलब ये हो गया कि बायोडाइवर्सिटी बहुत तेज़ी से माइग्रेट कर रही है, यानी कि क्लाइमेट चेंज का बहुत ज़्यादा असर यहाँ पर पड़ रहा है। तो अब जो ये स्टडी यहाँ पर हुई, इस स्टडी के अंदर यहाँ पर यह पता लगा कि we saw that currently climate velocity is twice as fast as the surface, okay, because of the greater surface warming. इन्होंने कहा कि सरफेस पर अगर हम देखें तो सरफेस पर क्लाइमेट वेलोसिटी दो गुनी नजर आ रही है, मतलब बायोडाइवर्सिटी माइग्रेट कर रही है दुगनी गति से। सिंपल पॉइंट है, समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया तो जरा 2-3 मिनट पीछे करके दोबारा से सुनो। ओके, तो ये जो चीज़ है ये आपको ध्यान में होनी चाहिए, ये पॉइंट पता होना चाहिए कि कहाँ पर क्लाइमेट वेलोसिटी यूज़ होगी, तो उसका मतलब पता होगा तभी क्वेश्चन सोल्व हो पाएगा, अदरवाइज नहीं हो पाएगा। तो ओशियन का जो सरफेस है वहाँ पर दो गुनी तेज़ी से वेलोसिटी देखने के लिए मिल रही है क्लाइमेट की, यानी कि जो बायोडाइवर्सिटी है उसमें माइग्रेशन ज़्यादा नज़र आ रहा है। इसका मतलब ये है कि deep sea species are less likely to at risk. Deep sea पर इतना ज़्यादा रिस्क यहाँ पर नहीं है, मतलब वहाँ पर क्लाइमेट वेलोसिटी जो है वो लो है अभी, अभी के लिए इतना याद रखना है। ओके, क्लाइमेट वेलोसिटी यहाँ पर लो है, लेकिन ये जो ट्रेजेक्ट्री है ये एक जैसी नहीं रहेगी। अगर हम टेम्परेचर को नहीं रोक पाए तो जो आपका बेसिकली डीप सी है वहाँ पर भी क्लाइमेट वेलोसिटी यहाँ पर बढ़ जाएगी। तो पॉइंट इस तरीके से देगा कि क्लाइमेट चेंज के कारण डीप ओशन में क्लाइमेट वेलोसिटी लगातार बढ़ रही है। जी हाँ, बिल्कुल सही है। अब सोच के देखो कि कैसे बढ़ रही है, और नहीं समझ में आ रहा है तो जरा पीछे करके दोबारा से सुनो। उसके बाद आगे चलें तो तीन चार पॉइंट डिस्कस कर लिए हैं कि कैसे जो है वो ओशन डाइंग यहाँ पर हो रही है, एसिडिफिकेशन भी इसका एक कारण यहाँ पर आता है। इसके अलावा जो माइनिंग है वो भी एक कारण यहाँ पर है। हम लगातार डीप सी के अंदर माइनिंग करने के लिए कोशिश यहाँ पर कर रहे हैं। इकोसिस्टम ओशन का देखें तो basically the ecosystem of the ocean is not just a blind word for us, we also approach it blind. तो एक तो हमें वैसे ही इसके बारे में कम नॉलेज है, ऊपर से जब हम इसकी नॉलेज को गेन करने की कोशिश कर रहे हैं तो वो भी हम ब्लाइंड होकर के ही कर रहे हैं, मतलब सस्टेनेबल तरीके से चीज़ों को नहीं कर रहे हैं। अंडर वाटर वर्ल्ड की बात करें, वहाँ पर एनर्जी के बिना सूरज और ऑक्सीजन, आपको पता है कि डीप वाटर के अंदर फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस नहीं होती है, वहाँ पर एक स्पेशल प्रोसेस होती है, that process is called chemosynthesis. Okay, तो कीमोसिंथेसिस वहाँ पर जो है वो होती है। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखना है और ये सब जो है वो ह्यूमन इमेजिनेशन से परे की चीज़ें यहाँ पर हैं। अनफॉर्चुनेटली अगर हम बात करें डिस्कवरी या अंडरस्टैंडिंग से तो डीप सी के बारे में हमें ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन वहाँ पर रिसोर्सेज काफ़ी ज़्यादा हैं जिनको हम यहाँ पर ड्रिल कर रहे हैं लगातार, और 2026 से ऐसे सारे ऑपरेशंस और ज़्यादा बढ़ने शुरू हो जाएंगे। ओके, अगर हम बात करें डीप सी माइनिंग की, तो डीप सी माइनिंग का मतलब होता है कि ओशियन के फ्लोर से पॉलीमेटेलिक सल्फाइड नोड्यूल्स को निकाल करके लाना, उनको एक्सट्रैक्ट करना, हाइड्रोथर्मल वेंट से हो सकते हैं, फेरोमैग्नीज क्रस्ट से हो सकते हैं, सी माउंट से हो सकते हैं या पॉलीमेटेलिक मैग्नीज से हो सकते हैं, और सभी सब जो हैं वो सी फ्लोर पर पाए जाते हैं। इनसे अलग-अलग तरीके के और निकाले जाते हैं, that is called cobalt, manganese, zinc या अदर तरीके के रेयर मटीरियल, जिससे आजकल के इलेक्ट्रिक व्हीकल और रिन्यूएबल एनर्जी, स्मार्टफोन, ये सब यहाँ पर चलते हैं। मई 2022 तक बात करें तो इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी, जो कि एक इंटर, इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, उसने डीप सी माइनिंग एक्टिविटीज़ के लिए लगभग 31 कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हुए हैं और टोटल एरिया जो एक्सप्लोर किया जाएगा डीप सी माइनिंग के जरिए वो लगभग 1.5 मिलियन स्क्वायर से भी स्क्वायर किलोमीटर से भी ज़्यादा का एरिया यहाँ पर है। लगभग total in the size of Mongolia का, मतलब मंगोलिया के साइज के बराबर का एरिया जो है उसमें माइनिंग की permission at present international seabed authority ने दी हुई है। जैसे बात करें पैसिफिक आइलैंड नेशन की, जिसका नाम है नाउरू। ओके, ये टिनी आइलैंड है जो कि ऑस्ट्रेलिया और हवाई आइलैंड्स के बीच में आपको मिलेगा। ये आपको देखने के लिए मिलेगा कि कनाडा बेस्ड मेटल कंपनीज के लिए मैग्नीज को माइन करेगा इन द पैसिफिक ओशन, और पैसिफिक ओशन के अंदर क्लेरियन क्लिप्टन जोन यहाँ पर पाया जाता है, यहाँ पर स्पेशली। ओके, ऐसे ही आपको जो है वो और भी जगह यहाँ पर मिल जाएंगी, लेकिन आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। द कंट्री, इसके कंट्री ने साइन किया हुआ है UN convention on the law of sea, और इससे जो है वो आईएसए को।
बेसिकली आईएससी की रेगुलेशन के हिसाब से डीप सी माइनिंग को अलाउ यहाँ पर किया जाता है। इंडिया ने भी साइन किया हुआ है लॉ ऑफ द सी को, बट ये सब चीज़ें पेपर वर्क में ही यहाँ पर हैं। अब इंडिया की बात करें तो इंडिया ने भी फॉर्मली डीप सी माइनिंग की रेस को ज्वाइन कर लिया जब उसने 16 जून 2022 को डीप ओशियन मिशन को फॉर्मली अप्रूव यहाँ पर कर दिया। इसका मकसद ये है कि डीप ओशियन को एक्सप्लोर करेंगे और डेवलप करेंगे डीप सी टेक्नोलॉजीज़ को ताकि ओशन रिसोर्सेज का सस्टेनेबल यूज़ किया जा सके। ओके, तो इसके लिए 4077 करोड़ रुपए का मिशन जो है वो एक्सपेक्ट किया गया है। इंडिया का प्लान ये भी है कि एक इंटीग्रेटेड माइनिंग सिस्टम डेवलप किया जाए जिससे जो पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स यहाँ पर हैं उनको एक्सट्रैक्ट किया जा सके। पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स बेसिकली कुछ नहीं होते, एक आपका इस तरीके से यहाँ पर आप समझ सकते हो कि जाल टाइप की चीज़ें होती हैं। ओके, जाल टाइप की चीज़ें होती हैं और इन जालों के अंदर जो हैं वो आपके जो मेटल है वो फंसी हुई होती है। ओके, तो वो कैप्चर्ड मटीरियल मेटल यहाँ पर होती है, उसको नोड्यूल कहा जाता है, उसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है और फिर उससे मेटल को निकाला जाता है। तो ये जो इंडिया को ये काम मिला है वो इंडियन ओशन में होगा और स्पेशली जो डीप ओशन मिशन है वो सेंट्रल इंडियन ओशन में वर्क करेगा, याद रखना। तो एक्सप्लोरेशन स्टडीज़ यहाँ पर की जाएंगी, कमर्शियल एक्सप्लोइटेशन किया जाएगा, जितना एरिया हमको यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किया गया है उतना। डेप्थ कितनी होगी, लगभग 6000 मीटर के करीब की डेप्थ यहाँ पर होगी। इंटरनेशनल जो सीबेड अथॉरिटी है उसने इंडिया को पिछहत्तर हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का एरिया यहाँ पर एलोकेट किया है। इंडिया से कहा गया है कि आप इस पिछहत्तर हज़ार स्क्वायर किलोमीटर एरिया में पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स की माइनिंग यहाँ पर कर सकते हैं। अगर हम देखें कितना पोटेंशियल यहाँ पर है तो इससे हमें साढ़े चार मिलियन टन के करीब कॉपर, साढ़े चार मिलियन टन के करीब निकल, ये सब मैंगनीज वगैरह यहाँ से मिल सकते हैं। इस सबको एक्सट्रैक्ट करने के लिए national institute of ocean technology Chennai ने वराहा नाम का self propelled seabed mining machine भी तैयार की है, जो कि 6000 मीटर की गहराई से इनको निकाल करके लाएगी। तो ये सब चीज़ें थोड़ी थोड़ी सी पता होनी चाहिए। माइनिंग की बात करें तो माइनिंग सीधा सीधा पोटेंशियल रखती है कि वो डीप वाटर की जो इकोलॉजी है बेसिकली उसको यहाँ पर हर्ट करेगी। सिंपल सी बात है, आप माइनिंग करोगे वहाँ पर हलचल होगी, हलचल होगी तो बायोडाइवर्सिटी वहाँ पर अफेक्ट होगी, ओके, और डिस्टर्ब वहाँ पर होगी। तो सी माइनिंग जो हो रही है, डीप सी माइनिंग, उसमें आप अलग अलग तरीके के शिप्स का इस्तेमाल करते हो, फिर काफ़ी सारे आ, जो हैवी मशीनरी है उसका भी इस्तेमाल यहाँ पर किया जाता है, पाइप वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है, तो उसके ज़रिए जो है वो स्पीसीज डिस्टर्ब जो है वो यहाँ पर होती हैं। If the sea bed is soft it will generate lot of clay into the system, और जिसकी वजह से बायोटा है पूरी तरीके से अफेक्ट यहाँ पर होगा। ये कॉमन चीज़ें हैं, ये सब आपको पता है यहाँ पर, ओके। तो माइनिंग के कारण जो है वो नॉइज़ भी यहाँ पर होगी क्योंकि हैवी मशीनरी का यूज़ होगा, जिससे जो है वो अगर आप बेसिकली देखो सल्फाइड की रॉक है तो उसको तोड़ोगे तभी तो उठाओगे, तो तोड़ने के लिए मशीन का इस्तेमाल किया जाएगा, ग्राइंडिंग मशीन हो सकती है, तो उससे जो कम्युनिकेशन है बिटवीन द स्पीसीज या मेराइन ऑर्गेनिज्म वो भी यहाँ पर हर्ट होगा, और तो और जो फूड सिस्टम्स हैं वो भी थोड़े से डिस्टर्ब यहाँ पर होंगे क्योंकि स्पीसीज को खाने के लिए जो चीज़ें वहाँ से मिलती वो नहीं मिलेंगी।
इसके अलावा और भी रिस्क यहाँ पर हैं, लाइक अगर माइनिंग यहाँ पर की जाती है और mining will introduce metals into the water column making the water column toxic. Heavy metals अगर, अ, वहाँ से एक्सट्रैक्ट की गई और उसकी लीकेज हो गई तो वहाँ पर हैवी मेटल जो है वो इकट्ठी हो जाएंगी वाटर के अंदर, और हैवी मेटल किसी भी स्पीसीज़ के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि हैवी मेटल अगर एक बार फूड सिस्टम में एंटर कर गई तो फिर वो बायो एक्यूमुलेशन और बायो मैग्निफिकेशन के जरिए ह्यूमन सिस्टम में पहुँच जाती हैं। और आपने सुना होगा मिनीमाटा डिजीज़ के बारे में, आपने सुना होगा cadmium cyanide, basically cyanide disease के बारे में। ओके, तो इस तरीके की बहुत सारी डिजीज़ जो हैं वो यहाँ पर हैवी मेटल के जरिए हो जाती हैं। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है, बाकी ये थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। ओके, तो इसके लिए आप सही है कि डीप सी माइनिंग करना चाहते हो, रिन्यूएबल एनर्जी भी हमारी प्रायोरिटी है, बट अगर आपने रेगुलेशन को इग्नोर किया तो परिणाम बिल्कुल भी अच्छे नहीं होंगे। डीप सी एक्सपर्ट्स की सलाह यहाँ पर लेनी चाहिए और कम से कम जो है वो आपको डीप सी ओशन को तो छोड़ देना चाहिए, चाहे भले ही वहाँ पर कुछ ना कुछ मौजूद हो। ओके, मौजूद है, लेकिन, अ, सिंपल सी बात यहाँ पर आती है, अगर आपको पर्मियन एक्सटिंक्शन जैसी सिचुएशन को रोकना है तब आपको ये काम करना पड़ेगा। बेसिकली लोगों को ये लगता है कि ये हमारे समय में तो होने का नहीं है, ग्रेट ओशियन डाइंग 2.0, तो हमें रोकने की जरूरत नहीं है, हमारे आने वाली जनरेशन खुद देख लेगी। ओके, तो इसीलिए हम जो है इन चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते, but this is wrong. Okay, आज ध्यान नहीं दिया तो आने वाली जनरेशन को काफ़ी नुकसान होने वाला है। ये इस तरीके की और 70-80 न्यूज़ जो हैं वो इस वीडियो के अंदर कवर की जाती हैं, that is UPSC special. बहुत खूबसूरत, और इस पर सबसे ज़्यादा टाइम मैं लगाता हूँ, इवन योजना कुरुक्षेत्र से ज़्यादा टाइम इस वीडियो के ऊपर लगता है। और आपको पता है कि जहाँ ज़्यादा टाइम यहाँ पर लगता है वहाँ पर, अ, अ, जो बेसिकली, अ, अ, एक्यूरेसी वगैरह है वो सब बढ़िया रहती है। ओके, तो मैं यहाँ 100% देने की कोशिश करता हूँ इस वाली वीडियो के अंदर, देखा करो, ठीक है। बहुत सारी पॉइंट्स आपके यहाँ से क्लियर होंगे, डायरेक्ट पॉइंट्स दिए जाते हैं इसके अंदर, तो ये अलग-अलग वेरिएशन आपको मिलेंगे। कार्ड वार्ड लगा दूंगा, वो देख लेना, या फिर टाइप कर देना, तुरंत मिल जाएंगे। उसके बाद आगे चलें तो अगला आर्टिकल आ जाता है फॉरेस्ट ऑर्केस्ट्रा के बारे में। इस आर्टिकल में बेसिकली बात की जाए तो प्रॉपर्टी की बात की गई है या फिर एक टूल की बात की गई है, जिस टूल का नाम है बायो एकोस्टिक्स। नाम से स्पष्ट है बायो एकॉस्टिक का मतलब, एकॉस्टिक मतलब ध्वनि से होता है, ओके, और बायो मतलब लिविंग बीइंग, एक बे-, एक बेसिकली फिनोमेना यहाँ पर हो गया। तो बायो एकॉस्टिक का मतलब यहाँ पर यह हो गया कि एक ऐसा टूल डेवलप किया जाएगा जो, अ, फ्लोरा है या फोना है उनकी साउंड को ट्रैक करेगा, उनके कम्युनिकेशन को यहाँ पर ट्रैक करेगा, और उससे जो है वो हम जो एक्सटिंक्शन थ्रेट है उसको रोक सकते हैं, या फिर बाकी जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ किस तरीके से फ्लोरा फोना इम्पैक्ट हो रही है उसको भी मापा जा सकता है। तो अगर हम, अ, चीज़ों को यहाँ पर ऑब्जर्व करने की कोशिश करें, इस पैसेज से आपको कुछ नहीं पढ़ना है यहाँ पर, ओके। और यहाँ पर अगर आप देखें तो ये पॉइंट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इस सब का जो आइडिया है बेसिकली बायो एकॉस्टिक सिस्टम का, इसका आइडिया ये है कि ये जानना है कि कैसे ह्यूमन एक्टिविटीज़ इम्पैक्ट करती हैं एनिमल बायोडाइवर्सिटी को। हर एक स्पीसीज़ किसी न किसी तरीके की साउंड को प्रोड्यूस यहाँ पर करती है, तो उसका अपना खुद का एक अलग सिग्नेचर बन जाता है। जैसे ह्यूमन सिस्टम है उसका आधार कार्ड ले लो, वो उसका अपनी आइडेंटिटी हो गई, तो ऐसे ही हर स्पीसीज़ की जो साउंड है वो उसकी अपनी आइडेंटिटी यहाँ पर होती है, ओके। <clears throat> तो उस आइडेंटिटी को यहाँ पर आप जो है वो बेसिकली कलेक्ट करते हो। देखो बेसिकली ये सिस्टम वर्क कैसे करते हैं, इस चीज़ को यहाँ पर समझो। बेसिकली इन्होंने वर्क दिखाया भी है तो मैं उसी इमेज को ले लेता हूँ ना, ये रही। ओके, तो ये, ये इस तरीके से यहाँ पर वर्क करते हैं, ये सिस्टम को इंस्टॉल करते हैं, placing sound recorders, sound recorders यहाँ पर लगाएंगे जिसमें कि वाइड रेंज ऑफ साउंड्स यहाँ पर जो है वो इकट्ठी हो जाएंगी। ओके, अलग-अलग जो पक्षी पशु हैं उनकी आवाज़ें यहाँ पर इकट्ठी हो जाएंगी। लगभग पाँच से सात दिन के अंदर आपको मिलेगा कि डिवाइस को जो है वो रिट्राइव किया जाता है। उसके बाद वो जो साउंड्स यहाँ पर इकट्ठी हुई उनको प्री प्रोसेसिंग किया जाता है, ओके, क्लियर किया जाता है, कुछ साउंड्स में से नॉइज़ को हटाया जाता है और क्लियर साउंड जो है वो यहाँ पर लाई जाती है। Background sounds like rain, wind, उन सबको रिमूव करके सॉफ्टवेयर के जरिए इन साउंड्स को क्लियर यहाँ पर जो है वो किया जाता है। फिर इसकी फुल प्रोसेसिंग यहाँ पर की जाती है और एक स्पेक्ट्रोग्राम यहाँ पर तैयार किया जाता है जो कि स्पेशल साउंड फ्रिक्वेंसीज को जनरेट यहाँ पर करता है। हर एक स्पीसीज़ की साउंड को अलग किया जाता है और उसको एनालाइज करने के बाद एक पूरे सिस्टम में डाल करके बायो एकॉस्टिक टूल यहाँ पर तैयार किया जाता है। उसमें साफ-साफ पता चलता रहता है कि कौन सी स्पीसीज़ की आवाज़ किस तरीके की यहाँ पर है और उसका यूज़ कैसे यहाँ पर करना है। Based on the frequencies each animal produce a signature sound, यानी कि सॉफ्टवेयर जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करता है, जिससे जो है वो आप देखोगे कि एस्टिमेट किया जा सकता है कि एक जगह की डाइवर्सिटी क्या है, वहाँ की पॉपुलेशन स्पीसीज क्या हो सकती है। एआई जो है वो इसमें हमारी रिक्वायर करता है, रिकॉर्डिंग को रन करता है in hundreds of hours and साथ ही साथ उनको एनालाइज भी यहाँ पर करता रहता है। तो बेसिकली आप यहाँ पर ध्यान, ध्यान से अगर आप देखें तो पता चलेगा कि फ्लोरल और फोनल बायोडाइवर्सिटी को ऑब्जर्व करने के लिए, मॉनिटर करने के लिए इस टूल का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। तो साउंड टेक्निक्स हैं और साउंड रिकॉर्डर्स लगाए जाते हैं, फिर उनको एनालाइज किया जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए, बायो एकॉस्टिक टूल्स डेवलप किए जाते हैं जिससे कि एस्टिमेट लगाए जाते हैं कि वहाँ पर कितनी डाइवर्सिटी प्रेजेंट हो सकती है एक पर्टिकुलर स्पीसीज की या पॉपुलेशन कितनी हो सकती है। ओके, तो ये चीज़ें यहाँ पर निकल करके आती हैं। ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं, लेकिन, अ, लिख सकते हो कि, अ, स्पीसीज लिखना क्या है, कहीं पूछा जाए तो अपने आप दिमाग में आएगा, वरना नहीं आए, इग्नोर भी कर सकते हो, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। ओके, तो बायो एकॉस्टिक वैसे पता होना चाहिए कि हाँ ऐसी भी कोई चीज़ होती है। तो इन रिसेंट टाइम्स अगर हम देखें तो बहुत सारे साइंटिस्ट हैं जो कि सा-, साउंड रिकॉर्डर्स हैं या फिर माइक्रोफोन हैं, उसमें एनिमल्स की साउंड को जो है वो कैप्चर यहाँ पर कर रहे हैं। ये टेक्नोलॉजी स्पेशली ग्लोबल साउथ में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा फंड अवेलेबल नहीं होते कि किसी और तरीके की सर्विंग यहाँ पर की जाए। ओके, लाइक <clears throat> एनिमल सर्वेज लगातार किए जाएँ, उसमें बहुत सारा पैसा टाइम बर्बाद होता है, तो उसमें जो है वो इस तरीके के बायो एकॉस्टिक टूल हमारी काफ़ी मदद यहाँ पर कर सकते हैं। ये tools specially Brazil, India, Indonesia, Africa ऐसी सभी जगहों पर फे-, अ, जा-, काफ़ी फेमस हैं क्योंकि डाइवर्स रेन फॉरेस्ट हैं तो स्पीसीज डाइवर्सिटी भी काफ़ी ज़्यादा है। एनिमल्स की बात करें तो स्पीसीज है उन सब के एक्सटिंक्शन का थ्रेट यहाँ पर बढ़ता चला जा रहा है, स्पेशली ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से।
तो उसमें भी ये हमारी जो है वो मदद कर सकता है। As such technology which developed in the twenty century with the invention of sound recorders, जब साउंड रिकॉर्डर्स आए होंगे, स्पेक्ट्रोग्राम आए होंगे, तभी ये टेक्नोलॉजी यहाँ पर उभर करके आई होगी। इकोलॉजिकल रिसर्च में इसके कई सारे एप्लीकेशन नजर आते हैं। ये एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ के क्या इंपैक्ट होते हैं वो भी जानता है, लाइक नॉइस पॉल्यूशन कितना ज़्यादा है एक पर्टिकुलर स्पीसीज एरिया के अंदर, उनको भी जानता है। और साथ ही साथ वो नॉइस पॉल्यूशन जो ह्यूमन इंड्यूस्ड है उसका इम्पैक्ट क्या पड़ा एनिमल बिहेवियर पर, और उससे पॉपुलेशन को एस्टिमेट भी किया जाता है। पाँच छः पॉइंट कुल मिला के निकलते हैं, याद रखो इन चीज़ों को। ओके, समझाने वाली कोई बात ही नहीं थी। ओके, बस इतना यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा यही चीज़ जो है इसके लिए प्रोजेक्ट ध्वनि भी चला हुआ है, कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है। ओके, कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है, तीन बेसिकली स्टूडेंट्स ने मिलकर के इसको यहाँ पर चलाया था। और ये जो टूल है बेसिकली जून 2018 में चलाया गया और ये असेस करता है bio acoustic as a tool for addressing the effect of ecological restoration. तो ये भी याद रखना कि इकोलॉजिकल रेस्टोरेशन के इफेक्ट्स को एड्रेस करने के लिए ये टूल जो है वो यहाँ पर मदद कर रहा है। साथ ही साथ तीन डॉक्टोरल कैंडिडेट हैं, उनके नाम भी दिए गए हैं। अब जितना पढ़ोगे उतना ही यहाँ पर चक्कर खाओगे। ओके, तो ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। दिया गया प्रोजेक्ट ध्वनि है, इसका मतलब यह है कि ये अंडरस्टैंड करेगा बायोडाइवर्सिटी को in human dominated and protected landscape across the India by using bio acoustic tools. Okay, just इतना पॉइंट आपको ये प्रोजेक्ट का नाम याद रह जाए यही बहुत है। ठीक है, चलो आगे चलो। यहाँ पर आगे अगला आर्टिकल आ जाता है और लिखा हुआ है नेक्स्ट भोपाल अबेट्स। देखो भोपाल गैस कांड यहाँ पर हुआ था, ओके, 84 के अंदर, तो उससे मतलब काफ़ी मिसाइल मिथाइल आइसोसाइनाइड वहाँ पर रिलीज हुई थी। उसके बावजूद कितने साल हो गए, ओके, 16 साल वो हो गए, 22 साल ये हो गए, लगभग 30 से ज़्यादा साल यहाँ पर हो गए। आज भी लगातार केमिकल प्लांट्स के अंदर एक्सीडेंट हो रहे हैं। जैसे एग्जाम्पल दिया गया है, केमिकल फैक्ट्री थी इस एरिया के अंदर, बेसिकली एलुरु डिस्ट्रिक्ट में, आंध्र प्रदेश के अंदर, वहाँ पर एक्सप्लोजन हुआ जिसकी वजह से मिड नाइट में लगभग सिक्स वर्कर्स की डेथ हो गई और बारह जो हैं वो इंजर्ड भी यहाँ पर हो गए। ओके, चलो केमिकल बेसिकली एक्सप्लोजन यहाँ पर हुआ, हादसा यहाँ पर हुआ, ओके, और अ, ये सब चीज़ें निकल करके यहाँ पर आई। ओके, चलो ये सब आया। आपने कोई भी कारण दिया हो कि इस वजह से हुआ, इस वजह से हुआ, हुआ तो ठीक है, हुआ तो उसको रोकना ही तो था। रोकने के लिए ही तो सरकार ने कई सारे केमिकल मेजर्स यहाँ पर तैयार किए, केमिकल रेगुलेशंस तैयार किए, इंडस्ट्रियल रेगुलेशंस तैयार किए, तो वो सब नज़र आया कि ये सब अप्लाई नहीं हो रहे हैं। ओके, तो क्या लिखा हुआ है, रिसेंट एक्सीडेंट्स जैसा कि आंध्र प्रदेश के अंदर हुआ, इन केमिकल प्लांट्स ये एक्सपोज करते हैं कि जो रेगुलेशन है इंडिया के अंदर उसमें फ्लॉज देखने के लिए मिल रहे हैं, जो कि इंडिया की वर्स्ट केमिकल इंडस्ट्रीज़ को कंट्रोल करने के लिए बनाए गए थे। ठीक है, तो इंडस्ट्रीज़ में इस तरीके के एक्सप्लोजन्स ना हो, उनको रेगुलेट करने के लिए अलग-अलग तरीके के कानून नियम बनाए गए थे, लेकिन नज़र आता है कि ये सब में कुछ नहीं रखा, कोई भी इसको इस्तेमाल नहीं कर रहा है। क्यों कह रहे हैं ऐसी बात, आगे देखो मैंने चीज़ों को हाईलाइट किया हुआ है।
कुछ रेसिडेंट से यहाँ पर बात की गई, उन्होंने कहा कि केमिकल लीकेज हुआ था, इस वजह से ये सब चीज़ें यहाँ पर हो गई, लेकिन हमारे पास इसकी कोई भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है कि इतनी रात को एक्सप्लोजन का क्या कारण यहाँ पर था। दूसरी चीज़ ये निकल के आई कि चलो फैक्ट्री यहाँ पर चल रही थी, उसके अंदर फायर अलार्म्स क्यों नहीं बजे। Okay, why the factory did not have sensors to trigger fire alarms. तो फायर अलार्म्स क्यों नहीं बजे, सेंसर्स वहाँ पर क्यों मौजूद नहीं थे? क्या इंडिया के रेगुलेशन इतने हल्के हैं कि सेंसर्स तक नहीं लगाने को मना, सेंसर्स लगाने को मना किया गया? नहीं, सेंसर्स क्यों नहीं थे फैक्ट्री के अंदर? ये कुछ कारण है, ये ग्राउंड रियलिटीज़ होती हैं, आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा आपको मिलेगा कि किसी केमिस्ट की शिफ्ट क्यों नहीं थी, was on the duty at the time of accident. जब एक्सीडेंट हुआ उस समय वहाँ पर कोई भी केमिस्ट मौजूद नहीं था, क्यों? ओके, तो ये भी क्वेश्चन निकल करके आता है। इन सब की डिटेल्स निकाली जा रही है, तब पता चलेगा। साथ ही साथ हमें ये भी नहीं पता कि वो जो कंपनी यहाँ पर थी, ये आंध्र प्रदेश के अंदर, या केमिकल्स जो वो मैन्युफैक्चर कर रही थी वो कौन से थे या कैसे थे। Not much information was available about the company. Company तक के बारे में ज़्यादा हमें अवेलेबल चीज़ें नहीं हैं। तो इंडिया के जो लॉज हैं उनमें थोड़े से फ्लॉज तो यहाँ पर नज़र आते हैं। इन सब फ्लॉज के चलते पब्लिक डोमेन में क्रूशियल इन्फॉर्मेशन भी अवेलेबल नहीं हो पाती। बहुत सारी प्राइवेट कंपनीज हैं, उनकी जानकारी पब्लिक को यहाँ पर नहीं है। ये क्वेश्चन उठाता है कि इंडिया को मैंडेट कर देना चाहिए केमिकल कंपनीज के लिए कि वो international standards for material safety data sheet को यहाँ पर फॉलो करें। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप में से बहुतों ने इसका नाम भी नहीं सुना होगा। Material safety data sheet international regulation है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं, जैसे अलग-अलग और भी होते हैं, तो उस तरीके के ये स्टैंडर्ड्स यहाँ पर हैं। तो इंडिया ने इसको मैंडेट नहीं किया हुआ है, इंडिया में लागू नहीं है, लेकिन कहा जा रहा है कि इंडिया में इसको लागू करना चाहिए। ये जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड हैं ये इस चीज़ को लागू करते हैं कि जो केमिकल्स हैं उनका ट्रांसपोर्टेशन, हैंडलिंग, स्टोरेज जो है वो सही तरीके से होना चाहिए और स्टेट ऑफ टॉक्सिसिटी उनके ऊपर लगी हुई होनी चाहिए। एम यही है कि जो वर्कर्स हैं, मैनेजमेंट है, फायर फाइटर्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, पुलिस है, पब्लिक है, उनमें एक्सीडेंट की, केस की, इवेंचुअलिटीज़ की सारी नॉलेज अवेलेबल हो, ये इसके अंदर लिखा हुआ है। क्योंकि इंडिया ने इसको लागू नहीं किया हुआ है तो पब्लिक डोमेन में प्राइवेट कंपनीज़ की जो नॉलेज है वो उपलब्ध ज़्यादा नहीं है, क्योंकि इंडिया के लॉज जो हैं उनमें फ्लॉ देखने के लिए मिलते हैं। गारंटी तो ये भी नहीं है कि अगर ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स लागू किए गए तब चीज़ें सुधर जाएंगी, लेकिन उम्मीद तो कर ही सकते हैं। ओके, तो इस तरीके के अगर हम यहाँ पर बात करें तो इंडियन वर्जन भी लॉन्च किया जा सकता है एमएसडीएस का, यानी इसके कुछ प्रिंसिपल्स को उठाएं और इंडिया के हिसाब से चेंज कर दें, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था इस तरीके से। तो ऐसा अगर स्टेप लेते हैं तो केमिकल कंपनीज़ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर होगा, स्पेशली ऐसी कंपनीज़ जहाँ पर लो स्किल्ड लेबरर्स यहाँ पर हैं और उनको प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं दी जाती है। तो बहुत सारी जो केमिकल कंपनीज़ हैं वो विलेजेस में भी उपलब्ध हैं, विलेजेस में यहाँ पर हैं जहाँ पर बेसिकली अगर हम देखें लॉज ज़्यादा लागू नहीं होते हैं और इंडस्ट्रियल एस्टेट जो हैं, जो आपकी मतलब विलेज में केमिकल कंपनीज़ हैं उनको शिफ्ट करने की बात है कि उनको इंडस्ट्रियल एस्टेट में शिफ्ट कर देना चाहिए या फिर उनके ऊपर जो विजिलेंस है उसको स्ट्रिक्ट करने का काम करना चाहिए। तो ये चीज़ें लागू करने की बात की जा रही है, कुछ सुधार भी यहाँ पर जो है वो दिए गए हैं।
पीपल जो केमिकल फैक्ट्रीज के आसपास यहाँ पर रहते हैं उनको सेफ्टी प्रिकॉशंस के बारे में पता होना चाहिए। उनको पता होना चाहिए कि एक्सीडेंट के टाइम पर आप यहाँ पर क्या करें। उनके रीजनल लैंग्वेज में सेफ्टी प्रिकॉशंस जो हैं वो लगे हुए होने चाहिए पोस्टर के रूप में, ताकि वो उनको पढ़ें और चीज़ों को समझें। फैक्ट्री प्रीमाइसिस के अंदर है या फिर आगे पीछे हैं, मतलब इधर उधर हैं, तो उन सबको अवेयरनेस होनी चाहिए जो साइड में लोग रहते हैं। स्कूल चिल्ड्रन है, यूथ हैं, उनको पर्टिकुलरली ट्रेनिंग जो है वो यहाँ पर दी जानी चाहिए। कंपनीज जो हैं उनको रेगुलरली सेफ्टी ड्रिल्स इस्तेमाल करनी चाहिए, फायर अलार्म्स यूज़ करने चाहिए, अलर्ट सिस्टम्स होने चाहिए और कंपनी जो हैं उनको फायर सेफ्टी प्रोटोकॉल्स को रेगुलरली रिविजिट भी यहाँ पर करना है, time to time expert committees भी यहाँ पर बनानी है। तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए, इतना सब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें तो ये एक पेज का और आर्टिकल नज़र आता है और आर्टिकल में जनरली इग्नोर कर दिया जाता है, लेकिन पढ़कर देखा तो काफ़ी अच्छा आर्टिकल था। ओके, तो आर्टिकल के अंदर लिखा हुआ है साइंस ऑफ लोकलाइजेशन। ओके, तो इसके अंदर बेसिकली ये बताया गया है कि हाल ही में फूड इन्फ्लेशन पूरी दुनिया में देखने के लिए मिला। लगभग 70 से ज़्यादा कंट्रीज़ ने फूड इन्फ्लेशन को झेला। 70 से ज़्यादा नहीं, जितनी कंट्रीज़ हैं सबने झेला, लेकिन 70 कंट्रीज़ ऐसी थी जिसमें भारी मात्रा में पब्लिक प्रोटेस्ट नजर आए। ये ऐसी सिचुएशन क्यों दी गई है? पब्लिक प्रोटेस्ट तो होते रहते हैं, फूड इन्फ्लेशन हो, ये हो, सब चीज़ों में होते रहते हैं, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि फूड इन्फ्लेशन में जो पब्लिक प्रोटेस्ट हुए उनमें यूथ जो है वो आगे आकर के खड़े हुए हैं। The rise of youth protest against the high food prices. Okay, तो फूड इन्फ्लेशन में यूथ जो है वो अब सामने आकर के खड़े हुए हैं। तो ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, यानी कि यूथ को इसका इंपॉर्टेंस समझ में आ गया कि अगर फूड प्राइसेस राइज होंगे तो क्या इंपैक्ट पड़ेगा। ओके, तो अलग-अलग तरीके के सर्जेस देखने के लिए मिले पूरी दुनिया में, जो प्राइस हैं वो बढ़े, साथ ही साथ प्रोटेस्ट भी यहाँ पर जो है वो बढ़ने शुरू हुए। ट्यूनीशिया हो, पाकिस्तान हो, यूएस हो, सभी में जो है वो ये चीज़ें बढ़ी क्योंकि इकोनॉमिक क्राइसिस बहुत बड़ा आया था। One striking aspect current process protest जो है उनका ये हुआ कि यूथ का पार्टिसिपेशन यहाँ पर मिला, और अगर हम यहाँ पर देखें तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। फूड प्राइसेस राइज यहाँ पर हो रहे हैं, जिसकी वजह से अगर आप देखेंगे pinches as it comes nearly two decades of cheap food availability. इससे पहले दो दशकों की बात करें तो दो दशकों तक फूड के प्राइसेस काफ़ी सस्ते यहाँ पर रहे, तो यूथ को इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ा, उसको ये अंदाज़ा नहीं था। बेसिकली ग्लोबलाइजेशन का सिस्टम शुरू हुआ 1991 से। ओके, जैसे ही ग्लोबलाइजेशन हुआ 2010, 2011, 12 तक जो है वो फूड सिस्टम जो है उसमें जो बेसिकली वैल्यू चैन है वो सस्ती रही। ओके, चीप प्रोडक्ट यहाँ पर अवेलेबल थे, फूड के प्राइसेस भी यहाँ पर कम थे, तो ज़्यादा ध्यान उस तरफ जो है वो खिंचा नहीं, तो लोगों को ध्यान बेसिकली उधर था नहीं, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन की वजह से फूड सिस्टम में रेट जो है वो कम हो गए थे। लेकिन पिछले ही समय में जो लोकल बाजार है वहाँ पर आपको नज़र आएगा कि फूड के प्राइसेस यहाँ पर बढ़ने शुरू हो गए और इसके पीछे का कारण जो है वो डी ग्लोबलाइजेशन बताया जा रहा है। दुनिया भर में लगातार डी ग्लोबलाइजेशन हो रहा है, कंट्रीज़ अपने बॉर्डर्स को यहाँ पर बंद कर रही हैं दूसरी कंट्रीज़ के लिए। आपने देखा होगा कि यूक्रेन ने सनफ्लावर ऑयल को बैन कर दिया, इंडोनेशिया ने यहाँ पर आपका पाम ऑयल को बैन कर दिया, कुछ कंट्रीज़ ऐसे हैं जिन्होंने लिथियम आयन इन सब की सप्लाई बंद कर दी। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो उभर के आती हैं। ऑस्ट्रेलिया ने कोल की सप्लाई को रोक दिया। ओके, तो ऐसी सब चीज़ें, इंडिया ने व्हीट की सप्लाई को रोक दिया। तो ये क्या नज़र आता है कि डी ग्लोबलाइजेशन जो है वो लगातार बढ़ रहा है और इस डी ग्लोबलाइजेशन की वजह से जो फूड के प्राइसेस हैं वो यहाँ पर लगातार बढ़ रहे हैं। तो ये चीज़ें जाननी ज़रूरी हो जाती हैं। लिखा हुआ है the world become a local bazaar in which people did not bother about where the food came from and just enjoy the low price and easy availability. ये 1991 से लेकर के 2010 तक का आंकड़ा है जिसमें फूड के प्राइसेस काफ़ी सस्ते थे, लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता फूड कहाँ से आया कहाँ से गया, अच्छे प्राइस पर मिल रहे थे, लेकिन काम चल रहा था। But now the globalised bazaar has collapsed, but अब ग्लोबलाइज्ड सिस्टम पूरी तरीके से खत्म हो चुका है और फूड सिक्योरिटी फ्रेजाइल हो चुकी है, कोई भी कंट्री फूड सिक्योर अब नहीं बची है। तो इसमें यूथ का पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी है ताकि वो सामने आए, इन चीज़ों से लड़ने में जो है वो मदद मिलेगी। ओके, तो ये आर्टिकल अभी आप लोगों के काम का हो जाता है। क्वेश्चन निकलेगा मेंस का कि क्या डी ग्लोबलाइजेशन लगातार बढ़ रहा है या क्या हो रहा है। डी ग्लोबलाइजेशन के ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि, अ, अ, ग्लोबलाइजेशन के हुए लगभग 30 साल से ज़्यादा यहाँ पर हो गए हैं, क्या आपको लगता है कि आज की दुनिया में भी ग्लोबलाइजेशन जो है वो सस्टेन है, वगैरह वगैरह टाइप की चीज़ें पूछी जाती हैं। एग्जैक्ट क्वेश्चन तो प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, बट आप समझदार हैं क्योंकि आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको जस्ट इतना आइडिया तो होना चाहिए कि किस तरीके के पॉइंट्स निकल करके आएंगे। इस तरीके से मैगजीन कंप्लीट होती है, काफ़ी बड़ी हो गई, कोई बात नहीं। ओके, अ, ये सब चीज़ें कंप्लीट हुई। और अगर आपको मैगजीन चाहिए तो आप दस रुपये में ये परचेज कर सकते हैं। मेथड मैंने आपको बताया, सिक्सटी रुपीज़ में यहाँ पर आपको ये मैगजीन उपलब्ध हो रही है और ये बहुत कम रेट है। ओके, वही खरीदे जिसको ज़रूरत है, या अगर आप डोनेट करना चाहते हैं तो डोनेशन के नाम पर भी मैं आपको जो है वो मैगजीन उपलब्ध यहाँ पर करा दूंगा। ओके, बट आप लोग एनालिसिस देखो, खुश रहो, इतना ही काफ़ी है। चीज़ों को सी-, सीखते रहो, अप्लाई करते रहो, जस्ट सफिशिएंट है। Thanks for watching, take care.